नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PathFinder Study Point में। तो इस सुपर सीरीज में हम लोग जीके के 100 क्वेश्चन, जिसको अभी हम लोगों ने हाल ही में पांच सीरीज में क्विज के फॉर्म में चैनल पर किया था, तो उनको कंपाइल कर दिया है एक साथ, जिससे आप एक साथ जिन लोगों ने कुछ पार्ट को मिक्स कर दिया हो या देखा ही ना हो तो वो आसानी से जो है एक बार फिर से 100 क्वेश्चन की पूरी सीरीज को एक ही वीडियो में क्विज के फॉर्म में सॉल्व कर सकते हैं या डायरेक्टली जो है देख सकते हैं। सभी प्रश्नों की जो है समुचित व्याख्या दी हुई है जो आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये 100 क्वेश्चंस की सीरीज। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने डिस्प्ले हो रहा है, इसमें कई सारी रचनाएं हैं और उनके रचयिता यानी चार रचनाकारों के नाम दिए हैं, चार रचयिताओं के नाम दिए हैं। नीचे आपके सामने नीचे कोड दिया हुआ है, इनमें से आपको मिलान करना है। तो ज़्यादा टाइम भी वेस्ट ना हो इसलिए मैं जो है बहुत देर तक नहीं रुकूंगा और आप वीडियो को पॉज करके अपना उत्तर सोच सकते हैं। तो चलिए मैं आप सही उत्तर आपको बताता हूं। तो इसमें से आप लोग जानते हैं गीत गोविंद जो है बहुत ही प्रसिद्ध रचना है किसकी, जयदेव की, यानी ए का जो है ऑप्शन फोर होगा। उसके बाद योग शास्त्र की बात करें तो ये हेमचंद की रचना है। श्री भाष्य ये किसके द्वारा लिखी गई है, ये रामानुज के द्वारा लिखी गई है। और सिद्धांत शिरोमणि ये भास्कराचार्य की रचना है। तो इस प्रकार से हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो रहा है, बी ऑप्शन सही हो रहा है। अब इसकी थोड़ी सी हम व्याख्या देख लेते हैं। गीत गोविंद जयदेव की रचना है। गीत गोविंद में श्री कृष्ण की गोपिकाओं के साथ रासलीला, राधा विषाद वर्णन, कृष्ण की व्याकुलता, उपालंभ वचन, संताप आदि का वर्णन किया गया है। सिद्धांत शिरोमणि संस्कृत में रचित गणित और खगोल शास्त्र का एक प्राचीन ग्रंथ है। इसकी रचना भास्कराचार्य ने की थी। श्री भाष्य की रचना रामानुज ने की है और योगशास्त्र की रचना हेमचंद्र ने की है। अगला प्रश्न देखते हैं, बहुत ही इजी है। अभी मैंने शुरुआत में जो है इजी प्रश्नों का ही सिलेक्शन किया है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन निम्न में से किससे संबंधित है? प्रश्न को सुनिए ध्यान से। मंत्रिपरिषद के आकार से संबंधित है या पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है या नगर पालिका, नगर निगम तथा नगर परिषदों के गठन इत्यादि से संबंधित है या राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र यानी एनसीआर से संबंधित है। तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो है ये किससे संबंधित है? पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है, क्योंकि तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे जो कि तिरानवे में लागू हुआ था के अधीन पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था। इस संविधान संशोधन द्वारा संविधान के भाग नौ को पुनः स्थापित कर 16 नए अनुच्छेद जो कि 243 ए से 243 ओ तक हैं तथा 11वीं अनुसूची को जोड़ा गया था संविधान में। पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम राजस्थान के नागौर में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को से लागू की गई थी तथा इस व्यवस्था को लागू करने वाला दूसरा राज्य कौन सा है? आंध्र प्रदेश। तो अगर पहला राज्य पूछा जाता है तो राजस्थान और दूसरा राज्य पूछा जाता है तो आंध्र प्रदेश इसका दूसरा राज्य है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मंडल आयोग जिसके द्वारा जो है ओबीसी का जो है कोटा दिया गया था आरक्षण का, जिसकी सिफारिशों के आधार पर, इसके द्वारा अपनी रिपोर्ट किस वर्ष प्रस्तुत की गई थी? तो 1990, 1983, 1980 या 1977। तो आपको इनमें से जो है सही उत्तर चुनना है। मैं समझता हूं आप अपना उत्तर लिख चुके होंगे। तो 1980 में जो है मंडल आयोग द्वारा अपनी रिपोर्ट को प्रस्तुत किया गया था। सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की स्थिति जानने के लिए 20 दिसंबर 1978 को मोरारजी देसाई की सरकार ने बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री बीपी मंडल, जिनका पूरा नाम भी पूछा जाता है, बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल की अध्यक्षता में पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन करने की घोषणा की गई। इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट 12 दिसंबर 1980 को प्रस्तुत करते हुए पिछड़े वर्गों के लिए 27% आरक्षण की सिफारिश की। चौथा क्वेश्चन देखते हैं, कृषि मूल्य आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो 1955, 1965, 1970 या 1973। तो कृषि मूल्य आयोग की स्थापना 1965 में की गई थी। कृषि उत्पादों का मूल्य निर्धारित करने के लिए खाद्य मूल्य नीति समिति 1964 की सिफारिश के आधार पर 1965 ईस्वी में कृषि मूल्य आयोग की स्थापना की गई। वर्ष 1985 में कृषि मूल्य आयोग का नाम बदलकर कृषि लागत एवं मूल्य आयोग कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? तो कागज का जलना, नर्म लोहे का चुंबकित होना, जल में शक्कर का घुलना या जल का बर्फ के घनों में बदलना। तो रासायनिक परिवर्तन आप जानते हैं कि रासायनिक परिवर्तन ऐसा परिवर्तन होता है जिसमें अनुत्क्रमणीय होता है, यानी एक बार जो है अगर कोई चीज़ जो है दूसरे चीज़ में बदल गई तो वो दोबारा जो है अपने वास्तविक स्वरूप में वापस नहीं आ सकती है। तो आप समझ गए होंगे इसमें कौन सा उत्तर सही है, कागज का जलना, क्योंकि अगर कागज जलता है तो वो कार्बन में बदल जाता है, उससे जो गैस निकलनी होती निकल जाती है और अन्य पदार्थ बन जाते हैं, लेकिन जले हुए कागज की राख से फिर से कागज नहीं बनाया जा सकता है। नर्म लोहे को अगर चुंबकित किया जाए तो उसको विचुंबकित भी किया जा सकता है, इसलिए क्या है, भौतिक परिवर्तन है। जल में शक्कर को घुलने के बाद भी अगर उसको जो है शक्कर को फिर से जो है क्रिस्टलीकरण के द्वारा वापस किया जा, प्राप्त किया जा सकता है। और जल अगर बर्फ़ में बदल जाए तो बर्फ़ जो है जल में फिर से वापस बदला जा सकता है। तो ये सभी जो है क्या है, ये सभी भौतिक परिवर्तन है और कागज़ का जलना एक रासायनिक परिवर्तन है। अन्य उदाहरण देखते हैं रासायनिक परिवर्तन के। दूध का दही बनना, कागज़ का जलकर राख बनना, लोहे की परत पर जंग में बदल जाना, भोजन का खराब हो जाना, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से पानी बनना, ये सभी भी जो है रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण हैं। नेक्स्ट, मधुशाला जो बहुत ही प्रसिद्ध कवि है, ये किसके द्वारा लिखी गई है? मैथिली शरण गुप्त, रविन्द्रनाथ टैगोर, हरिवंश राय बच्चन या जयशंकर प्रसाद। तो ये बहुत इजी क्वेश्चन है। मधुशाला जो है हरिवंश राय बच्चन की बहुत ही प्रसिद्ध कृति है, जिस, जिसके कारण ही जो है उनको जाना जाता है। इसके अलावा अगर हम देखें तो हरिवंश राय बच्चन की और भी कई सारी बहुत ही प्रसिद्ध कृतियां हैं, जिनमें से मधुबाला तो मधुबाला, मधुशाला, मधुकलश, तेरा हार, निशा निमंत्रण, मैकबेथ, जनगीता, दो चट्टाने, ये सभी जो है उनकी बहुत ही प्रसिद्ध कृतियां हैं। सातवां प्रश्न देखते हैं, खिलाड़ियों के विख्यात कोचों को प्रदान किए जाने वाले द्रोणाचार्य पुरस्कार भालचंद्र भास्कर भागवत ओम प्रकाश भारद्वाज तथा ओएम नेम्बियर को किस वर्ष में प्रदान किया गया था? तो ये द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है इन तीनों कोचों को कब दिया गया था, आपको इस प्रश्न में ये बताना है। तो आप अपना उत्तर जो है सोच चुके होंगे, मैं इसका उत्तर बताता हूँ। 1985 में जो है इनको ये पुरस्कार प्रदान किया गया था। द्रोणाचार्य पुरस्कार खिलाड़ियों और टीमों को प्रशिक्षण प्रदान करने वाले प्रशिक्षकों को प्रदान किया जाता है। प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार भलाचंद्र भास्कर, भागवत ओम प्रकाश भारद्वाज तथा ओएम नेम्बियर को 1985 में प्रदान किया गया था। तो यहाँ पर एक याद रखने योग्य बात यह है कि ये प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार था जिसका ईयर क्या था, 1985। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, उत्तर प्रदेश में कितने प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं? कई बार ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है विभिन्न एग्जाम में। तो उत्तर प्रदेश में मिट्टियों की संख्या जो पाई जाती है वो कितनी होती है? नौ। नौ तरह की मिट्टियां पाई जाती हैं। अब इससे रिलेटेड कुछ और फैक्ट भी देखते हैं। उत्तर प्रदेश में नौ प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं, इनके नाम भी जानना आवश्यक है। पर्वतीय मृदा, तराई मृदा, जलोढ़ मृदा, लाल और पीली मृदा, मिश्रित लाल एवं काली मृदा, मध्यम काली मृदा, कैल्शियम युक्त मृदा, लवण प्रभावित मिला मृदा और बलुई मृदा, लाल बलुई मृदा। उत्तर प्रदेश को तीन भौतिक विभागों में भी विभाजित किया जाता है, जिसका आधार क्या है? भूमि की बनावट। ये तीन विभाग कौन-कौन से हैं? भाबर एवं तराई क्षेत्र की मिट्टी, मध्य के मैदानी क्षेत्र की मिट्टी और दक्षिण के पहाड़ी क्षेत्र की मिट्टी।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, उत्तर प्रदेश में आवास बंधु का गठन कब किया गया था? तो आवास बंधु जो कि जो है शहरी क्षेत्रों में आवास बनाने का कार्य करता है, इसका गठन कब किया गया था? उन्नीस सौ चौरानवे, बानवे, पंचानवे, सत्तानवे, ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं। तो इसका सही उत्तर क्या है? उन्नीस सौ सत्तानवे। उन्नीस सौ सत्तानवे में उत्तर प्रदेश में आवास बंधु का गठन किया गया था। शहरी क्षेत्रों के नियोजित विकास एवं आकाश आवास निर्माण से संबंधित विभिन्न समस्याओं के समाधान हेतु आवास एवं शहरी नियोजन विभाग के अधीन उन्नीस सौ सत्तानवे में आवास बंधु का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में जो अट्ठारहवां मंडल बनाया गया, उत्तर प्रदेश में कुल अट्ठावन, अट्ठारह मंडल हैं और पचहत्तर जिले हैं, और एक जिला भी जो प्रयागराज में जो बनाया गया है वो अस्थायी तौर पे बनाया गया है, लेकिन फिलहाल जो है जो प्रशासनिक दृष्टि से बात की जाएगी तो पचहत्तर जिले हैं और अट्ठारह मंडल हैं। तो ये अट्ठारहवां मंडल कौन सा है, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो उत्तर प्रदेश का अट्ठारहवां मंडल कौन सा है? अलीगढ़। अलीगढ़ सबसे बाद में मंडल घोषित किया गया था, यानी ये अट्ठारहवां मंडल है। अलीगढ़ को आगरा मंडल से अलग कर नया मंडल बना दिया गया। उत्तर प्रदेश के इस अट्ठारहवें मंडल में चार जिले आते हैं, अलीगढ़, एटा, हाथरस व कासगंज। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम के अंतर्गत 2022 तक देश में हर ग्रामीण व्यक्ति को उनके घरेलू परिसरों में या उनके घरों में क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर दिशा में 50 मीटर की दूरी से कम से कम कितने लीटर प्रति व्यक्ति पेयजल की उपलब्ध होना चाहिए? तो क्वेश्चन को पूरा पढ़ लीजिए पॉज करके अगर नहीं समझ में आ रहा है। तो प्रति व्यक्ति प्रतिदिन जो पेयजल की उपलब्धता होनी चाहिए राष्ट्रीय पेयजल कार्यक्रम के अंतर्गत 2022 तक जो है ये जो लक्ष्य रखा गया है वो कितना रखा गया है? 70 लीटर। यानी 2022 तक जो है इस कार्यक्रम के अंतर्गत लक्ष्य है कि 70 लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन जो है पेयजल की उपलब्धता सुनिश्चित की जाए। व्याख्या देखते हैं। राष्ट्रीय पेयजल कार्यक्रम योजना के अंतर्गत, इसका शॉर्ट फॉर्म जरूर याद रखिएगा, N R D W P, देश का प्रत्येक ग्रामीण वर्ष 2022 तक सामाजिक बाधाओं या वित्तीय भेदभाव के बिना अपने घर से अधिकतम 50 मीटर की ऊर्ध्वाधर या क्षैतिज दूरी पर अपने घर के परिसर में ही 70 लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन तक जो है जल प्राप्त करेगा। राज्य अधिक गुणवत्ता वाले मानदंड जैसे 100 लीटर पर डे पर व्यक्ति भी अपना दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय पुलिस अकादमी कहाँ पर स्थित है? हैदराबाद में है या सिकंदराबाद में है या गाजियाबाद में है या आदिलाबाद में है? तो राष्ट्र सरदार वल्लभ भाई राष्ट्रीय पुलिस अकादमी कहाँ पर है? हैदराबाद में स्थित है। इसकी स्थापना के बारे में भी जान लेते हैं क्योंकि पूछा जा सकता है।
सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय पुलिस अकादमी हैदराबाद में स्थित है। इस अकादमी की स्थापना 15 सितंबर 1948 को की गई थी। इसका नाम भारत के पूर्व उप प्रधानमंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम पर दिया गया। सरदार वल्लभ भाई पटेल ही वे व्यक्ति थे जिन्होंने ऑल इंडिया सर्विसेज के निर्माण किया और आईपीएस अधिकारियों को प्रशिक्षित करने के लिए एक प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना भी की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये एंशिएंट हिस्ट्री से है। निम्नलिखित में से दशराज्ञ युद्ध का उल्लेख ऋग्वेद के कौन से मंडल में हुआ है? तो दशराग युद्ध बहुत प्रसिद्ध है, इससे कई तरह के क्वेश्चन बनते हैं। तो इसका उल्लेख जो है ऋग्वेद के सातवें मंडल में किया गया है। ऋग्वेद के सातवें मंडल में दशराग युद्ध का उल्लेख है। दशराग युद्ध परुष्णी यानी रावी नदी के तट पर भरत वंश के राजा सुदास तथा दस अन्य जनों के राजाओं के बीच लड़ा गया था। इस युद्ध में विजय राजा सुदास की हुई थी। ऋग्वेद के तीसरे मंडल में क्या है? गायत्री मंत्र एवं चौथे मंडल में कृषि संबंधी प्रक्रिया वामदेव का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? यानी विभिन्न सारे बोर्ड या नीतियां दी हैं और उस कौन सा इनमें से सही नहीं है हमको ये बताना है। तो एक एक करके देखते हैं हम जो है, आप जो है पाउस करके पढ़ सकते हैं अगर आपको समय कम लगे। अंतर्राष्ट्रीय पानी के झगड़ों में केंद्रीय संसद के अनिर्णय की शक्ति, ये किस अनुच्छेद में दी गई है? ये अनुच्छेद दो सौ बासठ में दी गई है, बिल्कुल सही है। अंतर्राज्यीय जल विवाद अधिनियम कब बना था? उन्नीस सौ छप्पन में बना था, ये भी सही है। नदी बोर्ड्स एक्ट कब पारित किया गया था? 1970 में पारित नहीं किया गया था, ये 1956 में पारित किया गया था। राष्ट्रीय जल नीति की कब घोषणा हुई थी या कब बनाई गई थी? उन्नीस सौ सत्तासी में, तो ये कथन बिल्कुल सही है। ये सुमेलन जो मैंने बताया वो आपके सामने यहाँ पर लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में किस राज्य में महिला मुख्यमंत्री कभी भी नहीं रही? यानी ऐसा कौन सा राज्य है इन चारों में से जिसमें कभी भी कोई महिला मुख्यमंत्री नहीं बनी है? तमिलनाडु, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र। तो आप जानते हैं तमिलनाडु में भी रह चुकी हैं, राजस्थान में भी रह चुकी हैं, उत्तर प्रदेश में भी रह चुकी हैं। महाराष्ट्र एक ऐसा राज्य है जिसमें अभी तक कोई भी महिला मुख्यमंत्री नहीं रही हैं। महाराष्ट्र राज्य में महिला मुख्यमंत्री कभी नहीं बनी, जबकि तमिलनाडु में अब तक दो महिला मुख्यमंत्री रही हैं, जानकी रामचंद्रन एवं जे जयललिता। राजस्थान में एक महिला मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे जो अभी हाल ही में हटी हैं, और उत्तर प्रदेश में दो महिला मुख्यमंत्री रही हैं, सुचेता कृपलानी और सुश्री मायावती। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित नगरों में से किसमें Indian Institute of Ecology and Environment स्थित है?
नई दिल्ली में, तिरुवनंतपुरम में, कोलकाता में या जोधपुर में? तो ये आपको बताना है कि Indian Institute of Ecology and Environment कहाँ पर स्थित है। तो Indian Institute of Ecology and Environment कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में। Indian Institute of Ecology and Environment Bharat सरकार द्वारा प्रायोजित स्वायत्त गैर लाभकारी संस्था है जो शिक्षण कार्य, पारिस्थितिकी और पर्यावरण के क्षेत्रों में अनुसंधान संस्थान है। यह नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट देखते हैं, राष्ट्रीय उद्यमिता एवं लघु व्यवसाय विकास संस्थान कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में, नोएडा में या बंगलुरु में या हैदराबाद में? तो राष्ट्रीय उद्यमिता एवं लघु विकास संस्थान नोएडा में स्थित है, यानी उत्तर प्रदेश में ये आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो ये कई सारे की जो है खोजों के बारे में है कि खोजों का हमको मिलान करना है। पहले एक बार क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं, फिर सही गलत के बारे में हम बताते हैं। तो मेसान की खोज किसने की थी? हिडेकी युकावा ने, सही है। पॉजिट्रॉन की खोज सी डी एंडरसन और यू एफ हेस के द्वारा की गई थी। सूर्य तथा तारों में ऊर्जा का उत्पादन का सिद्धांत किसने दिया था? एच ए बेचे ने दिया था। परा यूरेनियम यानी पैरा यूरेनियम तत्वों का संश्लेषण जो है किसने किया था? एनरिको फर्मी। यही जो है गलत है, क्योंकि पैरा यूरेनियम या परा यूरेनियम तत्वों का संश्लेषण किसके द्वारा किया गया था? सीबोर्ग के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब इनका पूरा नाम भी जान लीजिए अगला क्वेश्चन देखने से पहले। तो जी टी सीबोर्ग इनका पूरा नाम है, जिन्होंने पैरा यूरेनियम तत्वों का संश्लेषण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी 19वां क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य, जो कि 10वां राज्य है, ने टीकाकरण अभियान में रोटा वायरस वैक्सीन को शामिल किया है? और रोटा वायरस वैक्सीन को अपने टीकाकरण कार्यक्रम में शामिल करने वाला वो 10वां राज्य है। तो झारखंड, छत्तीसगढ़, बिहार या उत्तराखंड, ये चार विकल्प आपके सामने हैं। तो इनमें से झारखंड द्वारा रोटा वायरस वैक्सीन को हाल ही में टीकाकरण अभियान में शामिल किया गया है और ये ऐसा करने वाला भारत का 10वां राज्य बन चुका है। 7 अप्रैल 2018 को विश्व स्वास्थ्य दिवस के अवसर पर झारखंड के मुख्यमंत्री रघुवर दास ने राज्य के टीकाकरण अभियान में पहली बार रोटा वायरस वैक्सीन को शामिल किया। केंद्र सरकार की सहायता से अपने टीकाकरण अभियान में रोटा वायरस वैक्सीन को शामिल करने वाला झारखंड 10वां राज्य है। 11 जुलाई 2018 को संपूर्ण विश्व में विश्व जनसंख्या दिवस मनाया गया। वर्ष 2018 में विश्व जनसंख्या दिवस का मुख्य विषय या जिसको हम लोग थीम भी कहते हैं क्या थी? तो इनमें से आपको थीम बतानी है कि कौन सी थीम थी 11 जुलाई 2018 के विश्व जनसंख्या दिवस की। तो परिवार नियोजन एक मानव अधिकार है, ये इस दिवस की थीम थी। तो पहला क्वेश्चन है, यहाँ पर राज्य और लोकनृत्य दिए हैं। राज्य, एक तरफ राज्य लिखे हुए हैं, एक तरफ लोकनृत्य लिखे हुए हैं। इनमें कौन सा पेयर यानी कौन सा जोड़ा गलत है, ये हमको बताना है। केरल के सामने करगम नृत्य लिखा हुआ है, गुजरात के सामने गरबा, उत्तर प्रदेश के सामने नौटंकी और पश्चिम बंगाल के सामने जटन। तो इसमें से हमको गलत वाले को पहचान करना है। तो शुरुआत करते हैं ऊपर से। केरल नृत्य का जो है करगम लोक नृत्य नहीं है। करगम कहाँ का है? करगम जो है तमिलनाडु का जो है लोक नृत्य है, तो पहला ही गलत है। उसके बाद गुजरात में गरबा जो है आप जानते ही हैं, उत्तर प्रदेश में नौटंकी लोक नृत्य है और पश्चिम बंगाल में जटन। तो इस तरह से करगम वाला ऑप्शन जो है उसके साथ में तमिलनाडु होना चाहिए था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अनुच्छेद 338 का संबंध किस प्रावधान से है? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए सारे ऑप्शंस को। आंग्ल भारतीयों से या एंग्लो इंडियन से, गैर भारतीयों से, अनुसूचित जातियों से या अनुसूचित जनजातियों से। अब चारों ऑप्शंस में आपको सही जो ऑप्शन लगता हो उसको आप तुरंत लिखिए। तो अनुच्छेद 338 का संबंध किससे है? अनुसूचित जातियों से जो है अनुच्छेद 338 का संबंध है। अगर आपको कहीं ऐसा लगे कि मैं ज़्यादा तेज चल रहा हूं तो आप वीडियो को पॉज करके जो है आ, क्वेश्चन को समझ सकते हैं। 338 के बारे में जानते हैं। अनुच्छेद 338 राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग से संबंधित है। इस अनुच्छेद को नवासीवें संविधान संशोधन 2003 के द्वारा संविधान में जोड़ा गया था। अनुच्छेद 338 का राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग से संबंधित है। तो 338 अगर प्लेन होगा तो राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग होगा और 338 का होगा तो राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देश में कुल खाद्यान्न उत्पादन क्षेत्रफल में पहला व दूसरा राज्य जो है इनमें कौन सा है, क्रमशः ये बताना है हमको। तो उत्तर प्रदेश या मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और पंजाब, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश। तो एक बात तो स्पष्ट है कि खाद्यान्न के मामले में उत्तर प्रदेश जो है क्षेत्रफल के मामले में पहले नंबर पे है। तो दूसरा राज्य आपको इस विकल्प से जो है देखना है। तो इसका दूसरा उत्तर सही क्या होगा, यानी सही उत्तर क्या होगा इसका? उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश, यानी पहले नंबर पर भारत में उत्तर प्रदेश है और दूसरे नंबर पर मध्य प्रदेश है कुल खाद्यान्न उत्पादन के क्षेत्रफल के मामले में।
व्याख्या देखते हैं। कुल खाद्यान्न उत्पादन यानी हजार टन वाले शीर्ष भारतीय राज्य क्रमशः पहले नंबर पर उत्तर प्रदेश है, दूसरे नंबर पर पंजाब है, तीसरे नंबर पर मध्य प्रदेश, चौथे नंबर पर आंध्र प्रदेश, पांचवें नंबर पर राजस्थान। लेकिन यहाँ ध्यान योग्य देने वाली क्या बात है कि ये खाद्यान्न उत्पादन हजार टन यानी जो है ये एक तरह से भार कुल जो है उत्पादन के भार यानी हजार टन में अगर उसकी गणना की जाए उसके मामले में क्रम है। लेकिन अगर कुल खाद्यान्न उत्पादन क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करेंगे जो कि हजार हेक्टेयर में नापा जाता है, उसमें शीर्ष भारतीय राज्यों का क्रम क्या होगा? उत्तर प्रदेश, उसके बाद दूसरे नंबर पर मध्य प्रदेश, तीसरे नंबर पर राजस्थान, फिर महाराष्ट्र, फिर कर्नाटक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, इसकी टैग लाइन क्या है? इनमें से प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना की टैग लाइन क्या है? हर खेत को पानी, प्रति बूंद अधिक उत्पादन, या ऊपर वाले ए और बी दोनों ही, या इनमें से कोई नहीं। ये आपके पास चार ऑप्शन है। दोनों ही टैग यानी पहला और दूसरा जो है हर खेत को पानी और प्रति बूंद अधिक उत्पादन, ये प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना की टैगलाइन है। 2 जुलाई 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में मंत्रिमंडल की आर्थिक मामलों की समिति ने प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना को मंजूरी दी थी। उल्लेखनीय कि इस योजना के तहत पाँच वर्षों यानी 2015-16 से लेकर 2019-20 के लिए पचास हजार करोड़ रुपए की राशि का प्रावधान किया गया था। इस योजना का उद्देश्य जमीनी स्तर पर सिंचाई में निवेश को समन्वित करना, सिंचाई सुविधा वाले कृषि क्षेत्रों का विस्तार करना, पानी का बेहतर उपयोग और सटीक सिंचाई जो है साधनों का विकास करना। इस योजना के तीन घटक हैं, हर खेत को पानी, प्रति बूंद अधिक फसल और पंधारा विकास। अगर यानी टैगलाइन में तीसरा भी दिया होता पंधारा विकास, तो ये भी जो है उसमें इंक्लूड कर लिया जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर कुछ जो है पौधे दिए हुए हैं और वो किस प्रकृति के पौधे हैं, उनका कौन सा पौधा जो है सुमेलित नहीं है अपनी प्रकृति से, उसका हमको देखना है। तो आर्किड कैसा है, एक अधिपादप है यानी ईपीफाइट है, दूसरे पौधे के ऊपर जो है लिपट कर जो है बढ़ने वाला पौधा है। चंदन क्या है, ये एक जड़ परजीवी है यानी रूट पैरासाइट है। घटपर्णी के सामने क्या लिखा है, जलोद्भिद। जलोद्भिद का अर्थ क्या होता है, ऐसे पौधे जो जल में उगते हैं, जल जिनके लिए जो है जल की बहुत प्रचुर मात्रा चाहिए होती है जिनके उगने के लिए। और चौथा क्या है, अमरबेल, ये एक तना परजीवी है यानी स्टेम पैरासाइट है। तो अगर इसमें से देखा जाए तो आर्किड एक इपीफाइट है, चंदन एक जड़ परजीवी है, अमरजेल जो है अमरबेल एक तना परजीवी। लेकिन घटपर्णी क्या होता है, आपने सुन रखा होगा, ये एक कीट भक्षी पौधा है।
तो ये एक जलोद्भिद नहीं है, ये एक कीटभक्षी पौधा है और ये ऐसे स्थानों पर उगता है जहाँ नाइट्रोजन की कमी होती है। उसी नाइट्रोजन की कमी की पूर्ति के कारण जो कीटभक्षी पौधे होते हैं वो जो है कीटों का शिकार करते हैं। विभिन्न प्रकार के उनके कभी कहीं पत्तियों का कोई मॉडिफिकेशन होता है, यानी कई तरह के उन, उनमें जो है मॉडिफिकेशंस पाए जाते हैं जो कीटों को पकड़ने के लिए उपयोगी होते हैं। घटपर्णी को पिचर प्लांट भी कहते हैं क्योंकि इसमें घड़े के आकार की इसकी पत्तियों को की संरचना हो जाती है जिसमें वो ट्रैप कर लेता है कीड़ों को। नेक्स्ट देखते हैं, स्वामी एंड फ्रेंड इस पुस्तक के लेखक कौन है। बहुत ही फेमस बुक है, पूछी भी जा चुकी कई एग्जाम में, तो थोड़ा सा आप जो है इसमें अपना दिमाग लगाइए कि स्वामी एंड फ्रेंड के जो है पुस्तक के लेखक इनमें से कौन है। तो सीधे सीधे मैं उत्तर ही बताता हूँ इसका, आर के नारायणन। आर के नारायणन जो है स्वामी एंड फ्रेंड नामक पुस्तक के लेखक हैं। स्वामी एंड फ्रेंड के लेखक आर के नारायण हैं। इनकी अन्य प्रसिद्ध रचनाएं कौन सी हैं? मालगुडी डेज जो कि बहुत ही फेमस है, स्वामी एंड फ्रेंड्स और वेंडर ऑफ स्वीट्स। तो ये बाकी तीन किताबें जो है इनकी और याद रखिएगा जो कि इंपॉर्टेंट हैं। अगला क्वेश्चन डिस्प्ले है सातवां नंबर आपके सामने, प्रस्तावित राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय यानी राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय अध्यादेश 2018 के अनुसार जो प्रस्तावित किया गया है इसका मुख्यालय कहां पर बनाया गया है? ये बन भी चुका है। राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय कहां पर बना है ये बताना है, छत्तीसगढ़ में, मणिपुर में, केरल में या पश्चिम बंगाल में। तो राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय का मुख्यालय मणिपुर में स्थापित किया गया है। प्रस्तावित राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय अध्यादेश 2018 के अनुसार इसका मुख्यालय मणिपुर में बनाया गया है। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 16 मार्च 2018 को इसका शिलान्यास किया था एवं जून 2018 में राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय अध्यादेश 2018 को मंजूरी देने के बाद इसकी स्थापना हो चुकी है। यह खेल एवं शारीरिक शिक्षा के क्षेत्र में भारत सरकार द्वारा स्थापित पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय है। अगला क्वेश्चन उत्तर प्रदेश स्पेशल से है। उत्तर प्रदेश राज्य में सर्वाधिक नगरीकरण प्रतिशतता वाला जिला कौन सा है? ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर नगरीकृत जनसंख्या नहीं पूछी गई है, नगरीकरण प्रतिशत सर्वाधिक किस जिले में है ये पूछा गया है। तो गाजियाबाद ऑप्शन है, लखनऊ है, कानपुर है और इलाहाबाद आपके सामने है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? गाजियाबाद। गाजियाबाद में जो है सर्वाधिक नगरीकरण यानी नगरी नगरीय जनसंख्या जो है सर्वाधिक है प्रतिशतता के रूप। अब इसके बारे में और डिटेल जानना जरूरी है क्योंकि इससे और भी क्वेश्चन आ सकते हैं। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक नगरीकरण प्रतिशत वाले पांच जिले कौन से हैं? पहला नंबर पर गाजियाबाद है जिसकी प्रतिशतता कितनी है? 67.55 परसेंट। लखनऊ की 66.2 परसेंट, कानपुर नगर की 65.83 परसेंट, गौतम बुद्ध नगर या नोएडा 59.12 परसेंट और मेरठ की 51.08 परसेंट। तो ये सर्वाधिक नगरीकरण प्रतिशत वाले पाँच जिलों का क्रम हो गया। अब उत्तर प्रदेश में न्यूनतम नगरीकरण प्रतिशतता वाले पाँच जिले कौन से हैं? तो न्यूनतम में है श्रावस्ती पहले नंबर पर, यानी सबसे कम स्थान इसका है 3.46 परसेंट, कुशीनगर 4.72 परसेंट, महाराजगंज तीसरे नंबर पे है 5.02 परसेंट, सुल्तानपुर चौथे नंबर पर 5.26 परसेंट और प्रतापगढ़ 5.46 परसेंट। अगला क्वेश्चन बहुत ही आसान है, आप सभी लोग जानते होंगे। उत्तर प्रदेश में अमरूद के लिए प्रशिक्षण एवं प्रयोग केंद्र कहाँ है? तो इससे भी आप अनुमान लगा सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में अमरूद के लिए कौन सा जिला फेमस है। वहीं पर जो है ये प्रशिक्षण एवं प्रयोग संस्थान अमरूद के लिए स्थापित है। तो सीधा सीधा इसका उत्तर बताते हैं, प्रयागराज, जो पुराना जिसका नाम था इलाहाबाद, यहाँ पर जो है अमरूद के लिए प्रशिक्षण एवं योग प्रयोग संस्थान स्थित है। उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद या अब तो इसको प्रयागराज कहेंगे, जिले के रेलवे स्टेशन के समीप ऐतिहासिक खुसरो बाग में अमरूद के लिए औद्योगिक प्रयोग एवं प्रशिक्षण केंद्र स्थापित है। यहाँ पर अमरूद की बागवानी का प्रशिक्षण भी दिया जाता है। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में प्रथम खेल गांव की स्थापना कहाँ पर की गई है? यानी खेल गांव की स्थापना किस जिले में की गई है? तो इनमें से सही उत्तर क्या है? आगरा। आगरा में सबसे पहले जो है उत्तर प्रदेश में खेल गांव की स्थापना की गई थी। उत्तर प्रदेश में प्रथम खेल गांव की स्थापना आगरा में की गई है। इसके अतिरिक्त आगरा शहर के विकास को लेकर उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा आगरा महायोजना 2021 की तैयारी भी की गई है। इसको नगर योजना एवं विकास योजना के अंतर्गत स्वीकृति भी प्राप्त है। इसके अंतर्गत आगरा के पुरातात्विक एवं ऐतिहासिक महत्व को देखते हुए विभिन्न नगरीय क्रियाओं के लिए बीस हजार सोलह दशमलव नौ सात हेक्टेयर भूमि का उपयोग किया जाएगा। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के प्रमुख रेल इंजन संयंत्र कहाँ पर स्थित हैं? यानी रेल इंजन बनाने का जो सबसे फेमस, सबसे बड़ा जो है कारखाना कहाँ पर स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित है? मुगल सराय क्षेत्र में। मुगल सराय स्टेशन का नाम बदला जा चुका है, आप जानते हैं। अब उसका नाम पंडित दीनदयाल उपाध्याय रेलवे जंक्शन कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश का मुगल सराय जंक्शन यानी वर्तमान का जो है पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन लोकोमोटिव संयंत्रों का घर माना जाता है या देश के सबसे बड़े डीजल लोकोमोटिव शेड का स्थान है। इस डीजल लोको शेड में तीन तरह के हैं, W D M two, W D M three A, W D M five. Diesel loco का जो है ये प्रमुख स्थान है। भारतीय रेल की सबसे बड़ी वेगन रिपेयरिंग कार्यशाला भी जो है मुगल सराय में ही स्थित है। नेक्स्ट देखते हैं, सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स किसकी एक यूनिट है, किस बल की एक यूनिट है? तो ये केंद्रीय रिजर्व पुलिस यानी कि सेंट्रल पुलिस फोर्स की, केंद्रीय पुलिस बल की जो है एक इकाई के रूप में स्थापित है। सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ केंद्रीय पुलिस बल की एक इकाई है। अगला क्वेश्चन, दो बारह सौ दो में नालंदा विश्वविद्यालय को किसने नष्ट कर दिया था? नालंदा विश्वविद्यालय को किस जो है आक्रमणकारी ने जो है नष्ट किया था, इनमें से हमको बताना है। तो इनमें से बख्तियार खिलजी, बख्तियार खिलजी द्वारा नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट किया गया था। मोहम्मद बख्तियार खिलजी ने 1202 ईस्वी में बिहार की राजधानी उदंतपुर पर आक्रमण किया। वहां का राजा इंदुमन भीरू था, जो बिना युद्ध किए ही भाग गया। बख्तियार खिलजी ने यहाँ के बौद्ध विहारों को लूटा और भिक्षुओं को कत्ल किया। इसके बाद उसने विद्या के केंद्र नालंदा और विक्रम विश्वविद्यालय को, विक्रमशिला विश्वविद्यालयों को नष्ट कर दिया। नालंदा विश्वविद्यालय प्राचीन भारत में उच्च शिक्षा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण एवं विख्यात केंद्र था। बिहार के नालंदा जिले में एक नालंदा विश्वविद्यालय था, जहां देश विदेश के छात्र शिक्षा प्राप्त करने के लिए आते थे। इसके बारे में और जानकारी देखते हैं। गुप्तकालीन सम्राट कुमार गुप्त ने 415 से चार सौ चौवन के मध्य जो है ईसा पूर्व के मध्य नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। कालक्रम से यहाँ महाविहार की स्थापना के बाद इसका नाम नालंदा महाविहार पड़ा। महाराज शकादित्य संभवतः गुप्तवर्षी सम्राट कुमार गुप्त ने इस जगह को विश्वविद्यालय के रूप में विकसित किया। इसके बाद उनके उत्तराधिकारी व अन्य राजाओं ने यहाँ अनेक विहारों और विश्वविद्यालय के भवनों का निर्माण कराया। इनमें से गुप्त सम्राट बालादित्य ने 470 ईस्वी में यहाँ एक सुंदर मंदिर बनवाकर भगवान की 80 फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित की थी। आजकल इसके अवशेष यहाँ पर दिखाई देते हैं। पटना से 90 किलोमीटर दूर बिहार शरीफ से करीब 12 किलोमीटर दक्षिण में प्रसिद्ध प्राचीन बौद्ध विश्वविद्यालय नालंदा के खंडहर स्थित हैं। यहाँ 10,000 छात्रों को पढ़ाने के लिए 2,000 शिक्षक उस समय हुआ करते थे। प्रसिद्ध चीनी यात्री ह्वेनसांग ने 7वीं शताब्दी में यहाँ की जीवन का महत्वपूर्ण एक वर्ष और एक विद्यार्थी के एक शिक्षक के रूप में व्यतीत किया। प्रसिद्ध बौद्ध सारिपुत्र का जन्म भी यहीं पर हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सा आयोग संवैधानिक उपबंधों द्वारा स्थापित नहीं है? यानी जिसका संविधान में जो है सीधा वर्णन नहीं है, उसके बाद जो है कानून बनाकर जो है संसदीय कानून बनाकर जो है उसकी स्थापना की गई है। तो वित्त आयोग आप जानते हैं, भारतीय संविधान में उसका उल्लेख है, संघ लोक सेवा आयोग का भी है और चुनाव आयोग का है। योजना आयोग जो है एक ऐसी संस्था है जिसकी निर्माण जो है संसद के द्वारा विधि बनाकर की गई थी 15 मार्च 1950 को। तो ये डेट भी इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी पूछ ली जाती है। योजना आयोग का गठन संवैधानिक उपबंधों द्वारा नहीं किया गया था, बल्कि भारत में पंचवर्षीय योजनाओं के द्वारा आर्थिक नियोजन के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए एक संविधानात्तर संस्था के रूप में इसको 15 मार्च 1950 को स्थापित किया गया था। केंद्रीय मंत्रिमंडल के प्रस्ताव पर गठित यह आयोग एक सशक्त परामर्शदात्री निकाय है। इसका अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। 1 जनवरी 2015 को केंद्र सरकार ने योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग बनाने की घोषणा की और इसका अध्यक्ष जो है प्रधानमंत्री होगा, ये प्राविधान था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वप्रथम गैर कांग्रेसी सरकार की स्थापना हुई थी? तो सबसे पहले जो है भारत में किस राज्य में कांग्रेस की सरकार नहीं बनी थी, यानी गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी? तो चार ऑप्शन आपके सामने, उत्तर प्रदेश, पंजाब, आंध्र प्रदेश और केरला। इनमें से आपको जो है सही ऑप्शन को चुनना है। तो इनमें से सबसे पहले जो है गैर कांग्रेसी सरकार केरल में बनी थी और वो भी कब बनी थी? उन्नीस सौ सत्तावन के चुनाव में कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार यहाँ पर गठित हुई थी। सर्वप्रथम गैर कांग्रेसी राज्य की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में केरला में हुई थी। केरल राज्य में प्रथम आम चुनाव मार्च उन्नीस सौ सत्तावन में संपन्न हुए, जिसमें कम्युनिस्ट पार्टी को बहुमत प्राप्त हुआ। केरल के प्रथम मुख्यमंत्री ई एम एस नंबूदरीपाद थे, जो भारत के प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री बने थे। अगला क्वेश्चन बहुत ही आसान है, यूरोप की सबसे लंबी नदी हमको इनमें से बताना है कि राइन, रोन, डेन्यूब या बोल्गा में से जो है कौन सी नदी यूरोप की सबसे लंबी नदी है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये नदी, इसके बारे में हम विस्तृत व्याख्या भी देखेंगे क्योंकि इससे प्रायः प्रश्न आते हैं। तो यूरोप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? बोल्गा। बोल्गा नदी यूरोप की तथा यूरोपीय रूस की सबसे लंबी नदी है। इसकी लंबाई तीन हज़ार छह सौ बानवे किलोमीटर है, जबकि डेन्यूब नदी की 2860 और रोन नदी की 813 और राइन नदी की 1236 किलोमीटर है। बोल्गा नदी यूरोप में प्रवाहित होने वाली प्रमुख नदियों में से एक है। यह रूस की सबसे महत्वपूर्ण नदी कही जाती है। रूस के सबसे बड़े 20 शहरों में से 11 बोल्गा के ड्रेनेज बेसिन में यानी प्रवाह तंत्र में स्थित हैं, जिनमें राजधानी मास्को भी शामिल है। बोल्गा नदी मात्र 225 मीटर की ऊंचाई पर वाल्दे पहाड़ी से निकलती है। ये भी पूछा जा चुका है कहाँ से इसका उद्गम होता है। और 3645 किलोमीटर लंबा सफर तय करते हुए कैस्पियन सागर में गिरती है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि कहाँ पर इसका मुहाना है या कहाँ गिरती है, तो कैस्पियन सागर में। बोल्गा नदी यूरोप और यूरोपीय रूस की सबसे लंबी नदी तथा रूस की सबसे महत्वपूर्ण जलमार्ग है। अपने उद्गम स्थान से निकलकर यह नदी लगभग 1300 मील लंबे घुमावदार मार्गों से होती हुई कैस्पियन सागर में गिरती है और ये डेल्टा बनाती है मुहाने पर। अका, कामा, ऊझा इसकी मुख्य सहायक नदियों के अतिरिक्त इसकी अनेक छोटी सहायक नदियां हैं। बोल्गा और इसकी सहायक नदियों द्वारा पाँच लाख तिरसठ हजार वर्ग मील क्षेत्र का जल निकास होता है तथा बीस हजार मील तक की जल यात्रा की जाती है। नदी नहर के द्वारा बाल्टिक सागर, आर्कटिक सागर और मास्को से जुड़ी हुई है। नदी की घाटी गेहूं के उत्पादन तथा इमारती लकड़ी के उद्योग के लिए महत्वपूर्ण है। इस नदी के किनारे स्टालिनग्राड, गॉर्की, सराटफ और एस्ट्रेकॉन स्थित हैं। वोल्गा नदी की डेल्टा और उसके समीप का कैस्पियन सागर का जल विश्व के प्रसिद्ध मत्स्य क्षेत्रों में से एक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक पॉइंट और है। बसंत ऋतु में वोल्गा में इतनी भीषण बाढ़ आती है कि कैस्पियन सागर के जल का स्तर बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम श्रम आयोग की स्थापना यानी फर्स्ट लेबर कमीशन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो प्रथम श्रम आयोग की स्थापना उन्नीस में की गई थी। प्रथम श्रम आयोग की स्थापना या उसका गठन 24 दिसंबर उन्नीस को हुआ था। प्रथम श्रम आयोग के अध्यक्ष कौन थे? पीवी गजेंद्रकर थे। इस कमीशन ने अपनी रिपोर्ट अगस्त 1969 में सौंपी थी, जिसमें संगठित क्षेत्र एवं असंगठित क्षेत्र में श्रमिकों की समस्याओं पर चर्चा की गई थी। अगला क्वेश्चन, भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा नीति की घोषणा कब की गई थी? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। 2012, 13, 14, 15, चार ऑप्शन आपके सामने हैं। तो भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय सुरक्षा साइबर सुरक्षा नीति की घोषणा 2013 में की गई थी। समूचे विश्व में साइबर नियमों के उल्लंघन के लगातार बढ़ रहे मामलों के बीच भारत सरकार के संचार एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के सूचना प्रौद्योगिकी विभाग ने 2 जुलाई 2013 को राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा नीति 2013 की घोषणा की। कुल 14 उद्देश्यों वाली इस नीति का मुख्य सार यह है कि लगातार बढ़ते साइबर हमलों से सूचनाओं की सुरक्षा करना और इस तरह के हमलों से बचने के उपायों को विकसित करना। अगला क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नाइनटीन्थ, 29 जुलाई 2018 को केंद्र सरकार ने बदहाल थर्मल पावर परियोजनाओं के मुद्दे के समाधान के लिए किसकी अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय अधिकार संपन्न समिति का गठन किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करंट से रिलेटेड है ये। तो इसका सही उत्तर क्या है? कैबिनेट सचिव। कैबिनेट सचिव की अध्यक्षता में इस उच्च स्तरीय अधिकार संपन्न समिति का गठन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना के माध्यम से जम्मू और कश्मीर के किस जिले के लिए नदी प्रदूषण समाप्ति योजना को मंजूरी दी गई है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी करंट से रिलेटेड है। तो ऊधमपुर, ऊधमपुर जिले के लिए नदी प्रदूषण समाप्ति की योजना की मंजूरी राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना के अंतर्गत अभी हाल ही में दी गई है। राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना के माध्यम से जम्मू और कश्मीर के ऊधमपुर जिले के लिए नदी प्रदूषण समाप्ति योजना को मंजूरी दी गई है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? यानी यहाँ पर जो है कई सारी विभूतियां दी हैं और वो किस जो है कला से संबंधित रहे हैं उनके बारे में बताना है।
अमीर खुसरो सरोद वादन, भीमसेन जोशी गायन, उत्पल दत्त फिल्म और शंभू महाराज कथक। तो जैसा कि आप जानते हैं कि शंभू महाराज का संबंध किससे है? कथक से है। उत्पल दत्त जो है ये फिल्म के हैं, इनसे रिलेटेड हैं। भीमसेन जोशी जो है राग मल्हार और गायन से संबंधित हैं। अमीर खुसरो का जो है सरोद वादन से कोई संबंध नहीं है, बल्कि ये क्या थे, इनका जो है सितार वादन से संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्राविधान है, यानी तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति कहाँ की जा सकती है? सर्वोच्च न्यायालय में या उच्च न्यायालय में या जनपद और सेशन कोर्ट जो होती है इसको हम सत्र न्यायालय कहते हैं, या सभी कोर्टों में जो है तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति की जा सकती है। तो भारतीय संविधान के अनुसार तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति केवल सर्वोच्च न्यायालय में की जाती है। उच्चतम न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति अनुच्छेद 127, ये जरूर याद रखिएगा, कभी-कभी सीधे-सीधे आर्टिकल भी पूछ लेते हैं। अनुच्छेद 127 के अधीन राष्ट्रपति की पूर्व सहमति से मुख्य न्यायाधीश द्वारा की जाती है। तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति केवल उच्चतम न्यायालय में होती है, उच्च न्यायालय में बिल्कुल भी नहीं की जा सकती। तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति तब की जाती है जब उच्चतम न्यायालय के सत्र को चालू रखने के लिए जो वांछित कोरम है या गणपूर्ति है वो पूरी ना हो। तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति का जो प्राविधान लिया गया है भारतीय संविधान में, ये फ्रांस के संविधान से प्रेरित है। तो तीनों ही जो है फैक्ट अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर तथा गांधी सागर ये जलाशय हैं, इनका निर्माण किस नदी पर किया गया है? आसान है, आपने पढ़ा भी होगा। तो आपको बताना है कि घाघरा, चंबल, कोसी या यमुना में से किन पर जो है जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर या गांधी सागर जलाशयों का निर्माण किया गया है। तो इनमें से चंबल नदी पर जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर और गांधी सागर जलाशयों का जो है निर्माण किया गया है। यमुना की सहायक चंबल नदी के जल का उपयोग करने के लिए मध्य प्रदेश व राजस्थान में यह परियोजना संयुक्त रूप से बनाई गई है। इस परियोजना के अंतर्गत मध्य प्रदेश में गांधी सागर स्थान भी जरूरी है, आपको पता होना चाहिए। मध्य प्रदेश में गांधी सागर बांध या जलाशय है, राजस्थान में राणा प्रताप सागर और जवाहर सागर बांध जो है ये भी कोटा या बैराज जो है ये कोटा में बनाया गया है। कोसी परियोजना बिहार राज्य में नेपाल के सहयोग से पूरी गई की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, असंगठित श्रमिक सामाजिक सुरक्षा अधिनियम ये किस वर्ष पारित किया गया था? असंगठित श्रमिक सामाजिक सुरक्षा अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? तो ये वर्ष 2008 में पारित किया गया था। असंगठित क्षेत्र के कामगारों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने के संबंध में सरकार ने असंगठित कामगार सुरक्षा अधिनियम 2008 पारित किया। असंगठित क्षेत्र से तात्पर्य उन श्रमिकों से है जो रोजगार के अस्थायी स्वरूप अज्ञानता व निरक्षरता, छोटे व बिखरे प्रतिष्ठानों आदि के कारण अपने साझा हितों के लिए स्वयं को संगठित नहीं कर पाए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संघ एनालिडा। जूलॉजी में आपने पढ़ा होगा कि एनालिडा एक संघ होता है, तो इस जगत का कौन सा प्राणी है या जीव है, ये आपको इनमें से बताना है। एस्करिस, तिलचट्टा, मक्खी और केचुआ, इन चारों में से कौन जो है एनालिडा संघ का प्राणी है? तो एनालिडा संघ का जो सबसे फेमस उदाहरण है वो कौन सा है? केचुआ, क्योंकि इसमें जो है शरीर खंडयुक्त होता है, इसकी प्रमुख विशेषता है इस संघ की। एनालिडा के जंतु लंबे, बेलनाकार, द्विपार्श्व सममिति और त्रिस्तरीय होते हैं, जैसे कि जोंक, केचुआ और नेरिस, ये इसके प्रमुख उदाहरण है। तिलचट्टा जो है कीट वर्ग में आता है, यानी ये इंसेक्ट है, जिसमें एक जोड़ी संयुक्त नेत्र पाए जाते हैं। एनालिडा शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? लैमार्क के द्वारा। इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये। इस संघ के अंतर्गत खंडयुक्त जंतु रखे गए हैं। एनालिडा दो ग्रीक शब्दों एनुलस और जिसका मतलब होता है रिंग, और एडियोस यानी फॉर्म से मिलकर बना है, यानी जो है रिंग लाइक जो है जिसका शरीर हो, उनको जो है एनालिडा संघ में उन प्राणियों को रखा जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं, उपन्यास गोरा के लेखक कौन है? तो गोरा एक बहुत ही प्रसिद्ध कृति है, किसकी? इनमें से आपको बताना है मुंशी प्रेमचंद, रविन्द्रनाथ टैगोर, बंकिम चंद्र चटर्जी या शरद। तो इनमें से रविन्द्रनाथ टैगोर की जो है गोरा बहुत ही फेमस जो है उपन्यास है। कई बार ये क्वेश्चन विभिन्न एग्जाम से पूछा जा चुका है। स्मैश शब्द एक ये खेल से संबंधित शब्द है। स्मैश शब्द का प्रयोग इनमें से किस खेल में किया जाता है? तो स्मैश का जो है संबंध किससे है? लॉन टेनिस से संबंध है स्मैश का। स्मैश लॉन टेनिस से जुड़ा एक शब्द है। स्मैश वह शॉट होता है जो हिटर द्वारा सिर के ऊपर से सर्विस के रूप में मारा जाता है। अब आपके सामने मैं जो है पूरी कई सारी जो खेल हैं उनके जो है जो प्रयुक्त शब्द होते हैं उनकी जो शब्दावली है वो मैं रख रहा हूँ, आप इसको जो है पाउस करके पढ़ सकते हैं। जैसे बैडमिंटन से संबंधित जो शब्दावली है, बास्केटबॉल, बेसबॉल से संबंधित, बॉक्सिंग से संबंधित, शतरंज, क्रिकेट, क्रिकेट में तो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है गुगली और ये सब जो है कई बार पूछा जा चुका है। फुटबॉल, जिम्नास्टिक, हॉकी, घुड़दौड़, टेनिस, लॉन टेनिस। तो आप जो है इस वीडियो को पाउस करके यहाँ पर जो है जहाँ पर भी आपको पढ़ना हो आप उसको पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महापरिनिर्वाण मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो आप जानते हैं ये बौद्ध धर्म से संबंधित, भगवान बुद्ध से संबंधित जो है मंदिर है। और ये जो चारों स्थल दिए गए हैं ये कंफ्यूज करने के लिए जो है चारों ही जो है बौद्ध धर्म के प्रसिद्ध स्थलों के नाम दिए हुए हैं। तो इनमें से आपको बताना है कि कौन कहाँ पर ये स्थित है। तो महापरिनिर्वाण मंदिर का कहाँ पर स्थित है? कुशीनगर में। कुशीनगर गोरखपुर से लगभग 45 किलोमीटर पूर्व राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 28 पर वर्तमान कसया नगर के पास महापरिनिर्वाण मंदिर स्थित है। महाजनपद काल में कुशीनगर मल्ल गणराज्य की राजधानी थी। बुद्ध का महापरिनिर्वाण जो कि चार सौ तिरासी ईसा पूर्व माना जाता है, इसी स्थान पर हुआ था, इसीलिए इस मंदिर को महापरिनिर्वाण मंदिर का नाम दिया गया है। उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में स्थित महापरिनिर्वाण मंदिर पूरी दुनिया में बौद्ध धर्म की सबसे पवित्र मंदिरों में से एक माना जाता है। इस मंदिर में भगवान बुद्ध की 6.1 मीटर ऊंची मूर्ति लेटी हुई मुद्रा में रखी हुई है। यह मूर्ति उस काल को दर्शाती है जब 80 वर्ष की आयु में भगवान बुद्ध ने अपने पार्थिव शरीर को छोड़ दिया था और सदा सदा के लिए जन्म और मृत्यु के बंधन से मुक्त हो गए थे, यानी उन्हें मोक्ष की प्राप्ति हुई थी। इसी घटना को महापरिनिर्वाण कहा जाता है बौद्ध धर्म में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला यानी साउथेस्ट जो है, जो डिस्ट्रिक्ट है, इनमें से कौन सा है उत्तर प्रदेश का? तो सबसे दक्षिणी जिला उत्तर प्रदेश का कौन सा है? सोनभद्र। उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला सोनभद्र है। सबसे उत्तरी जिला पूछ लिया जाए तो सहारनपुर, सबसे पश्चिमी जिला शामली और सबसे पूर्वी जिला बलिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुमेलन करना है हमको जो है क्षेत्र और उनके संबंधित व्यक्तियों को आपस में मिलान करना है। तो एक एक करके हम देखते हैं। हिंदी साहित्य से संबंधित कौन है? रसखान। उर्दू से संबंधित कौन है? ज्ञानचंद जैन। संगीत एवं नृत्य कला से संबंधित है सरिता देवी और चित्रकला से संबंधित है सतीश चंद्र। इस तरह से इसका ए ऑप्शन जो है करेक्ट होगा। तो एक बार फिर से देख लीजिए, हिंदी साहित्य से संबंधित है रसखान, उर्दू से ज्ञानचंद जैन, संगीत एवं नृत्य से सरिता देवी और चित्रकला से सतीश चंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से उत्तर प्रदेश के किस भारोत्तोलक ने राष्ट्रमंडल खेल 2018 में स्वर्ण पदक प्राप्त किया है? तो इसमें से स्वर्ण पदक विजेता जो उत्तर प्रदेश से संबंधित हैं वो कौन है, ये हमको इस क्वेश्चन में बताना है। तो पूनम यादव ने, जो कि उत्तर प्रदेश की प्लेयर हैं, इन्होंने भारोत्तोलक में राष्ट्रमंडल खेल 2018 में स्वर्ण पदक प्राप्त किया था। उत्तर प्रदेश के वाराणसी के डंडूपुर गांव की रहने वाली पूनम यादव ने राष्ट्रमंडल खेल 2018 में 69 केजी वर्ग में स्वर्ण पदक जीता था। ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में उसने 222 किलोग्राम का वजन उठाकर व्यक्तिगत स्पर्धा में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया और इंग्लैंड की सारा डेविस को पीछे छोड़ दिया। इन्होंने एक और उपलब्धि पहले भी हासिल की है, वह 2014 के जो ग्लासगो गेम्स हुए थे उसमें तिरसठ किलो वर्ग में कांस्य पदक जीता था। अगला क्वेश्चन, राष्ट्र कवि मैथिली शरण गुप्त का जन्म उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर यानी किस जिले में हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त का जन्म उत्तर प्रदेश के झांसी डिस्ट्रिक्ट में हुआ था। 1886 में उत्तर प्रदेश के झांसी के चिरगांव में पैदा हुए मैथिली शरण गुप्त का जन्म गहोई समुदाय के कंकाने कुल में हुआ था। उन्हें खड़ी बोली कविता के अग्रदूतों में से माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 19वीं शताब्दी के नव हिंदू जागरण का संस्थापक इनमें से किसी कहा जाता है? तो ये सभी जो है महान समाज सुधारकों के नाम दिए हैं आपके सामने से। इनमें से 19वीं शताब्दी के नव हिंदू जागरण का संस्थापक स्वामी विवेकानंद जी को माना जाता है। इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल पढ़ेंगे। 19वीं शताब्दी के नव हिंदू जागरण का संस्थापक स्वामी विवेकानंद को कहा जाता है और भारत के पुनर्जागरण तथा समाज सुधार में योगदान के कारण इन्हें सुभाष चंद्र बोस ने राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता भी कहा है। ये क्वेश्चन जो है पीसीएस में पूछा जा चुका है और इनको तूफानी हिंदू भी कहा जाता है। 30 वर्ष की आयु में स्वामी विवेकानंद ने शिकागो अमेरिका के विश्व धर्म सम्मेलन में हिंदू धर्म का प्रतिनिधित्व किया और उसे सार्वभौमिक पहचान दिलाई। 3 वर्ष वे अमेरिका में रहे। वहां के लोगों को भारतीय तत्वज्ञान की अद्भुत ज्योति प्रदान की। उनकी वक्तव्य शैली और ज्ञान को देखते हुए वहां की मीडिया ने उन्हें साइक्लोनिक हिंदू, जिसको यहाँ पर तूफानी हिंदू हिंदी में लिखा है, तो ये वहाँ की मीडिया का नाम दिया हुआ था साइक्लोनिक हिंदू। गुरु रविन्द्रनाथ ठाकुर ने भी एक बार कहा था, यदि आप भारत को जानना चाहते हैं तो विवेकानंद को पढ़िए, उनमें आप सब कुछ सकारात्मक ही पाएंगे, नकारात्मक कुछ भी नहीं। तो इस तरह के कोट्स भी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं कि किसने कहा था, किसके बारे में कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नर्मदा घाटी में कौन सी संस्कृति विकसित हुई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये एंशिएंट हिस्ट्री से। तो नर्मदा घाटी में मालवा संस्कृति जो है विकसित हुई थी। अब जितनी भी संस्कृतियां इसमें दी हैं इनके बारे में थोड़ा-थोड़ा डिटेल हम जानते हैं क्योंकि ये जरूरी है। मालवा संस्कृति नर्मदा घाटी में विकसित हुई। यह ताम्र पाषाणिक संस्कृति है। कभी-कभी ये भी पूछ लिया जाता है कि ये किस साल से संबंधित है, तो ये ताम्र पाषाण काल की संस्कृति है। पश्चिम मध्य प्रदेश के मालवा संस्कृति का विकास हुआ था। इससे पूर्व कथा कायथा संस्कृति का भी विकास हो चुका था। इसका काल 2000 ईसा पूर्व से 1800 ईसा पूर्व था, जबकि मालवा संस्कृति का काल क्या था? 1700 से 1200 ईसा पूर्व। मालवा संस्कृति का मूल क्षेत्र मालवा, कायथा व एरण है। मालवा संस्कृति अपने मृदभांडों की उत्कृष्टता के लिए जानी जाती है। आगे मालवा संस्कृति का प्रसार महाराष्ट्र क्षेत्र में भी हुआ।
इस संस्कृति की विशेषता यहाँ के बर्तनों के बनावट में अनघड़पन है, लेकिन उन पर मोटा लेप लगाकर लाल या लाल काले रंग में डिजाइन उस पर बनाए जाते थे। आहार नामक ताम्रपाषाणकालिक संस्कृति का विकास कहाँ पर हुआ? राजस्थान में। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। इस संस्कृति के लोग काले लाल रंग के बर्तन बनाते थे जो सफ़ेद डिजाइनों से सजे होते थे। जोरवे के बारे में जानते हैं। जोरवे ताम्रपाषाणिक संस्कृति महाराष्ट्र क्षेत्र में विकसित हुई थी। यहाँ के बर्तन परंपरा में लाल रंग पर काले रंग की चित्रकारी होती थी, लेकिन उन पर सतह जो है धुंधली या खुरदरी होती थी। तो और अधिक आप जोरवे संस्कृति के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो इसको जो है पाउस करके आप पढ़ सकते हैं। और आहार या बनास संस्कृति जिसके बारे में मैंने बताया कि ये राजस्थान में फली फूली थी, तो इसके बारे में भी आप पूरा डिटेल जो है वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। आगे देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचायत चुनाव में अनुसूचित जातियों के लिए पदों का आरक्षण किस राज्य में लागू नहीं होता है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार जो है पॉलिटी सेगमेंट में पूछा जा चुका है। तो अरुणाचल प्रदेश में पंचायत चुनाव में अनुसूचित जातियों का आरक्षण लागू नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि यहाँ पर अनुसूचित जातियाँ है ही नहीं, यहाँ पर नोटिफाइड अनुसूचित जातियाँ नहीं पाई जाती हैं। तिरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2000 द्वारा यह प्रावधान किया गया कि अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षण संबंधी प्रावधान अरुणाचल प्रदेश में लागू नहीं होगा, क्योंकि अरुणाचल प्रदेश में अनुसूचित जातियां नहीं निवास करती हैं। ग्रैंड कैनियन, काफ़ी आप लोग जो है इसके बारे में सुनते रहते होंगे, ये किस नदी पर बना हुआ है? ग्रैंड कैनियन कहाँ पर स्थित है? तो ग्रैंड कैनियन जो है कोलोराडो नदी पर स्थित है। ग्रैंड कैनियन संयुक्त राज्य अमेरिका में कोलोराडो नदी पर स्थित है। यह कैनियन लगभग 480 किलोमीटर लंबी और 1828 मीटर गहरी तथा 6 से 16 किलोमीटर चौड़ी है। कोलोराडो नदी अमेरिका के पश्चिम राज्य कैलिफोर्निया में प्रवाहित होती है तथा मैक्सिको से होते हुए कैलिफोर्निया की खाड़ी में, जो कि प्रशांत महासागर का हिस्सा है, यानी फाइनली जो है प्रशांत महासागर में गिर जाती है। तो ये भी पूछा जा सकता है कि कोलोराडो नदी का मुहाना कहाँ पर है, तो आपको बताना होगा कि कोलोराडो नदी प्रशांत महासागर में गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिष्ट धारा यानी डायरेक्ट करंट जिसे हम कहते हैं और प्रत्यावर्ती धारा जिसको हम जो है एसी या एक्स, तो दिष्ट धारा और प्रत्यावर्ती धारा के बीच में जो अंतर है उसके बारे में दो कथन दिए हैं, वो कथन हमको जो है सही है या गलत है ये बताना है। दिष्ट धारा यानी डायरेक्ट करंट एक निश्चित काल अंतराल पर अप, के पश्चात अपनी दिशा उत्क्रमित करती रहती है।
और प्रत्यावर्ती धारा यानी एसी धारा सदैव एक ही दिशा में प्रवाहित होती है। तो दोनों ही कथन पूरी तरह से गलत हैं। यहाँ पर दिष्ट धारा के बारे में ये सही होना चाहिए, यानी दिष्ट धारा सदैव एक ही दिशा में प्रवाहित होती है और प्रत्यावर्ती धारा जो होती है एक निश्चित काल अंतराल में के पश्चात अपनी दिशा में उत्क्रमित होती रहती है। तो इस तरह से उसका ऑप्शन जो है क्या करेक्ट हो गया, डी करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कंप्यूटर क्या कहलाता है जो कंप्यूटर में आपके द्वारा किए गए कार्य को प्रत्येक क्षण रिकॉर्ड करता है, यानी रियल टाइम जो है वो डेटा को स्टोर करता है, मेमोरी जो है स्टोर करता है। तो इस तरह के कंप्यूटर को क्या कहा जाता है? की लॉगर कंप्यूटर कहा जाता है। की लॉगर कंप्यूटर कंप्यूटर में आपके द्वारा किए गए कार्य को प्रत्येक क्षण रिकॉर्ड करता है। निम्नलिखित में से किस अधिकारी ने महानिदेशक एयर के रूप में कार्यभार संभाला है हाल ही में? तो ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। तो air marshal Amit Dev, fourth option जो आपके सामने है, इन्होंने हाल ही में महानिदेशक एयर, जिसको ओपीएस भी कहा जाता है, का पद संभाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सुर्खियों में रहा ई एल ए क्या है? तो ई एल ए जो है इनमें से आपको बताना है कि क्या है। तो ई एल ए क्या है? एस बी आई कार्ड का कृत्रिम आधारित, कृत्रिम बुद्धि आधारित इलेक्ट्रॉनिक आभासी सहायक है। यानी जो है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे जो है कार्य करने वाला जो है एक आभासी सहायक है। देश का दूसरे सबसे बड़ा क्रेडिट कार्ड जारी करता एसबीआई ने 4 जुलाई 2018 को कृत्रिम बुद्धिमत्ता संचालित इलेक्ट्रॉनिक आभासी सहायक ईएलए को लॉन्च किया है। किस वर्ष में जनगण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में अपनाया गया था? यानी राष्ट्रगान के रूप में, यानी वैधानिक रूप से जनगण मन को किस वर्ष जो है अपनाया गया था भारत में? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? 1950, 1950 के में जो है रा, राष्ट्रगान के रूप में जनगण मन को अपनाया गया था। जनगण मन हिंदुस्तान का राष्ट्रगान है जो मूलतः बंगाली भाषा में गुरुदेव रविन्द्रनाथ ठाकुर द्वारा लिखा गया था। राष्ट्रगान को सर्वप्रथम 27 दिसंबर 1911 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था। ये फैक्ट कई बार पूछा जा चुका है। जनगण मन को राष्ट्रगान के रूप में 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया था, यानी इसको संविधान में शामिल कर लिया गया था। गुरु रविन्द्रनाथ ठाकुर विश्व के एकमात्र व्यक्ति हैं जिनकी रचना को एक से अधिक देशों के राष्ट्रगान का दर्जा प्राप्त है, यानी भारत और बांग्लादेश दोनों के राष्ट्रगान जो है गुरु रविन्द्रनाथ ठाकुर के द्वारा ही रचित हैं। बोहरा समिति, इसका नाम आप लोगों ने जरूर सुना होगा। बोहरा समिति का कार्यक्षेत्र क्या था, यानी बोहरा समिति की ने जो जांच की थी या सिफारिशें की थी वो किस बारे में थी? तो बोहरा समिति का जो कार्यक्षेत्र था वो था राजनीतिज्ञ व अपराधी तत्वों के गठबंधन की जांच करना। संगठित अपराधियों, माफिया एवं नेताओं के बीच संबंधों की जांच के लिए वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में, ईयर जरूर याद रखिएगा, कभी-कभी ईयर ही पूछ लेते हैं, तो उन्नीस सौ तिरानवे में बोहरा समिति का गठन किया गया था। वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में बोहरा समिति ने तस्कर गिरोहों व माफिया तत्वों के साथ नेताओं व अफसरों के बीच साठगांठ पर अपनी रिपोर्ट सौंपी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में तेल की पहली परिष्करणशाला यानी रिफाइनरी स्थापित की गई थी, किस स्थान पर स्थापित की गई थी ये हमको बताना है। यानी भारत की पहली ऑयल रिफाइनरी इनमें से कहाँ पर स्थापित की गई थी? तो पहली रिफाइनरी डिगबोई में, जो कि असम में है, वहाँ पर स्थापित की गई थी। डिगबोई परिष्करणशाला की स्थापना असर, असम ऑयल कंपनी द्वारा वर्ष 1901 में की गई थी। यह विश्व की सबसे पुरानी चालू परिष्करणशाला है, यानी जो अभी भी चल रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्तचाप या ब्लड प्रेशर को मापने के लिए ऊपरी भुजा का उपयोग करने का क्या कारण है? यानी हम जो है कलाई से पे उसको बांध के क्यों नहीं नापते हैं, हम हमेशा जो है ऊपरी बाजू पर ही जो है उसके पट्टे को बांध कर ही बीपी मशीन के बीपी नापते हैं। इसका क्या कारण हो सकता है? तो इसके लिए दो कथन आपके सामने दिए हैं। पहला कथन है, इसका स्तर हृदय के स्तर के समान होता है, जिसके कारण यहाँ पर ली गई दाब की माप हृदय पर दाब के लगभग बराबर होती है। दूसरा कथन है, ऊपरी भुजा में केवल एक ही अस्थि होती है, जिसके कारण यहाँ की धमनी को संपीड़ित यानी कंप्रेस करना सरल होता है। तो दोनों ही कारण सही हैं या गलत हैं या एक कारण सही है, ये आपको इसमें बताना है। तो पहला और दूसरा दोनों ही कारण इसमें बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डिस्कवरी ऑफ इंडिया बहुत ही फेमस पुस्तक है, इसके लेखक कौन है? तो इसमें तो ऑप्शन देने की भी वैसे ज़रूरत नहीं है, जवाहरलाल नेहरू, जे एल नेहरू द्वारा डिस्कवरी ऑफ इंडिया नामक पुस्तक लिखी गई थी। इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। डिस्कवरी ऑफ इंडिया नामक पुस्तक जे एल नेहरू ने लिखी है। भारत की खोज या भारत एक खोज भी कहीं कहीं लिखते हैं। द डिस्कवरी ऑफ इंडिया एक प्रसिद्ध पुस्तक है जिसकी रचना जवाहरलाल नेहरू द्वारा की गई थी। इस पुस्तक की रचना 1944 में अप्रैल सितंबर के बीच अहमदनगर जेल में हुई थी, यानी जब वो अहमदनगर जेल में डिटेन थे उस समय उन्होंने लिखा था। इस पुस्तक को नेहरू जी ने अंग्रेजी में लिखा, बाद में इसे हिंदी और अन्य बहुत सारी भाषाओं में अनुवादित किया गया। नेहरू जी ने इसे भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौर में 1944 में अहमदनगर के किले में अपने पाँच महीने के कारावास के दिनों में लिखा था। यह 1946 में पुस्तक के रूप में प्रकाशित हुई थी। इस पुस्तक में नेहरू जी ने सिंधु घाटी सभ्यता से लेकर भारत की आज़ादी तक विकसित हुई भारत की बहुविध समृद्ध संस्कृति, धर्म और जटिल अतीत को वैज्ञानिक दृष्टि से विलक्षण भाषा शैली में लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें हमको इधर कई सारे दिवस दिए हैं, उनके सामने जो है दूसरी सूची में उनकी तिथियां दी हैं, तो इसको हमको सुमेलित करना है कि कौन सा किससे सुमेलित होगा। तो विश्व अल्पसंख्यक दिवस कब मनाया जाता है? 18 नवंबर को मनाया जाता है। विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? 1 दिसंबर को मनाया जाता है। विश्व पशु दिवस यानी वर्ल्ड एनिमल डे कब मनाया जाता है? 3 अक्टूबर को मनाया जाता है। और विश्व खाद्य दिवस जो है 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो इस तरह के क्वेश्चन प्राय आते हैं, एक बार इसको रिवाइज कर लेते हैं। विश्व अल्पसंख्यक दिवस 18 नवंबर, विश्व एड्स दिवस 1 दिसंबर, विश्व पशु दिवस 3 अक्टूबर, विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। राइडर कप किस खेल के खिलाड़ियों को दिया जाता है? तो राइडर कप एक ट्रॉफी है या एक प्राइज है, ये किस खेल के खिलाड़ियों के लिए होती है? तो राइडर कप जो है ये गोल्फ के खिलाड़ियों को दिया जाता है। राइडर कप गोल्फ प्रतियोगिता में हिस्सा लेने वाले यूरोप तथा यूनाइटेड स्टेट्स के मध्य विजेता टीम को प्रदान किया जाता है। अंग्रेजी व्यवसायी सैमुअल राइडर के नाम पर इस ट्रॉफी का नाम रखा गया था। उत्तर प्रदेश का प्राचीनतम जीवंत नगर क्या है? मतलब जो सबसे पुराना जीवंत नगर है, आज भी एक लाइव सिटी है, तो ऐसी कौन सी सिटी है जिसको उत्तर प्रदेश के प्राचीनतम जीवंत नगर की संज्ञा दी जाती है? तो वाराणसी वो शहर है जिसको उत्तर प्रदेश का प्राचीनतम जीवंत नगर कहते हैं। वाराणसी उत्तर प्रदेश का ही नहीं बल्कि संसार के प्राचीनतम नगरों में से एक है। इसका प्रथम उल्लेख कहाँ प्राप्त होता है? अथर्ववेद में। ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि इसका प्रथम उल्लेख अथर्ववेद में प्राप्त होता है। इसका उल्लेख वैदिक ग्रंथों में भी है। 16 महाजनपदों में काशी एक प्रमुख महाजनपद था। भारत, महाभारत तथा रामायण में भी इसका उल्लेख किया गया है। जैन धर्म के छठवें तथा तेईसवें तीर्थंकर सुपार्श्वनाथ और पार्श्वनाथ का जन्म भी यहीं पर हुआ था। अब उत्तर प्रदेश के कुछ मेले हैं, किस जिले में लगते हैं उसका जो है युग्म दिया है, इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है ये आपको देखना है। तो बटेश्वर मेला कहाँ पर लगता है? आगरा में लगता है, बिल्कुल सही है ये। सोरों का मेला कासगंज में लगता है। नकटैया मेला वाराणसी में लगता है। और मुड़िया मेला कहाँ लगता है? मुड़िया मेला मेरठ में नहीं लगता है, इसलिए ये गलत है। ये कहाँ पर लगता है? गोवर्धन में लगता है, यानी मथुरा डिस्ट्रिक्ट में लगता है। तो मुड़िया मेला गोवर्धन मथुरा में लगता है। और कुछ महत्वपूर्ण मेले कौन से उत्तर प्रदेश के? <clears throat> सरधना मेला मेरठ में, देवीपाटन मेला बलरामपुर में, हरिदास जयंती मेला वृंदावन में, कंस मेला मथुरा में और श्रावणी मेला संकिया में लगता है। ये सभी जो है कई बार पूछे जा चुके हैं यूपी स्पेशल सेगमेंट में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिला अस्पतालों के लिए भारतीय लोक स्वास्थ्य मानकों के अनुसार 10 लाख की आबादी या जनसंख्या वाले प्रत्येक जिले में कम से कम कितने बेड का हॉस्पिटल होना चाहिए? यानी एक जिला अस्पताल में अगर उस शहर की आबादी या उस जिले की आबादी 10 लाख है तो कम से कम कितने बेड होने चाहिए उस जिला अस्पताल में? तो इसके लिए मानक क्या निर्धारित किया गया है? 300 बेड का जो है मिनिमम अस्पताल होना चाहिए जहां पर 10 लाख की आबादी हो वहां के जिला अस्पताल में। भारतीय सार्वजनिक स्वास्थ्य मानदंडों के अंतर्गत जिला अस्पताल को अपनी आबादी क्षमता के अनुसार अस्पताल में आवश्यक बिस्तरों की पूर्ति करनी चाहिए, जिससे जन जिससे जनसंख्या पर वार्षिक भर्ती दर 50 की जनसंख्या में से एक मानी गई है। और अस्पताल में ठहरने की औसत दर कितनी मानी गई है? पाँच दिन मानी गई है। इस प्रकार 10 लाख की आबादी वाले जिला अस्पताल को लगभग 300 बिस्तरों की आवश्यकता होती है। Next question, crown representative police को स्वतंत्रता के बाद विलय कर दिया गया था, यानी किस इंडियन फोर्स में क्राउन रिप्रेजेंटेटिव पुलिस फोर्स का विलय कर दिया गया था, ये बताना है। तो केंद्रीय रिजर्व पुलिस में क्राउन रिप्रेजेंटेटिव पुलिस का विलय किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में वस्तु एवं सेवा कर यानी क्या जीएसटी किस दिनांक से लागू हुआ? तो इजी क्वेश्चन है, आप सभी को जरूर ये पता होगा। 1 जुलाई सन 2017 को भारत में जीएसटी लागू हुई थी। इसको जीएसटी दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। भारत में वस्तु एवं सेवा कर लागू किए जाने हेतु संविधान का 101वां संशोधन अधिनियम प्रभावी है। 1 जुलाई 2017 को ऐतिहासिक वस्तु एवं सेवा कर यानी जीएसटी लागू हो गया था। इसे 30 जून और 1 जुलाई 2017 की मध्य रात्रि के समय संसद के केंद्रीय कक्ष में आयोजित एक समारोह में राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी एवं प्रधानमंत्री द्वारा लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में दूसरी बार नोटों का विमुद्रीकरण यानी डिमोनेटाइजेशन कब किया गया था? तो दूसरी बार जो डिमोनेटाइजेशन हुआ था वो हुआ था 16 जनवरी सन 1978 को। इसके बारे में थोड़ा सा इतिहास भी देख लेते हैं, इसमें से क्वेश्चन आते रहते हैं। भारत में दूसरी बार विमुद्रीकरण 16 जनवरी 1978 को हुआ था और पहली बार जो है कब हुआ था? 12 जनवरी 1946 को। तो ये भी डेट इंपॉर्टेंट है याद रखने के लिए। जब सरकार पुरानी मुद्रा यानी करेंसी को कानूनी तौर पर बंद कर देती है और नई मुद्रा को प्रचलन में लाने की घोषणा करती है तो इस प्रक्रिया को विमुद्रीकरण या डिमोनेटाइजेशन कहते हैं। इसके बाद पुरानी मुद्रा अथवा नोटों की कोई भी कीमत नहीं रह जाती है। हालांकि सरकार द्वारा पुरानी नोटों को बैंक से बदलने के लिए लोगों को समय दिया जाता है ताकि वो अमान्य हो चुके पुराने नोटों को बदल सकें।
भारत में पहली बार साल 1946 में 500, 1000 और 10,000, उस समय 10,000 के नोट भी चलते थे, तो 500, 1000 और 10,000 के नोटों का को बंद करने का फैसला लिया गया था। 1970 के दशक में भी प्रत्यक्ष कर की जांच से जुड़ी वांचू कमेटी ने विमुद्रीकरण का सुझाव दिया था, लेकिन सुझाव सार्वजनिक हो गया जिसके कारण नोटबंदी नहीं हो पाई थी। वर्ष उन्नीस सौ चौवन में 1000, 5000 और 10,000 के उच्च मूल्य वर्ग के बैंक नोटों को फिर से जारी किया गया और फिर जनवरी 1978 में मोरारजी देसाई की जनता पार्टी सरकार ने एक कानून बनाकर 1000, 5000 और 10,000 के नोट बंद कर दिए गए थे। 8 नवंबर 2016 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश में 1000 और 500 रुपए के नोट बंद करने की घोषणा की, अर्थात विमुद्रीकरण की घोषणा की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस आंदोलन को हिंदुओं और मुसलमानों दोनों का ही समर्थन प्राप्त था? यानी भारत के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान ऐसा कौन सा व्यापक आंदोलन था जिसमें हिंदू और मुसलमान दोनों ने जो है कंधे से कंधा मिलाकर जो है उस आंदोलन को अपना समर्थन दिया था? तो ऐसा पहला आंदोलन जो है असहयोग आंदोलन था, क्योंकि अगर भारत छोड़ो आंदोलन की बात करें तो इसमें जो है मुस्लिम लीग जो है अलग हो गई थी और असहयोग ही आंदोलन ही ऐसा आंदोलन था जिसमें जो है एक साथ जो है इसका विरोध किया गया था। खिलाफत आंदोलन 1920 और असहयोग आंदोलन 1920-22 में हिंदुओं और मुसलमानों दोनों का समर्थन मिला था। इस संदर्भ में एचेंसन की टिखड़ी टिप्पणी उल्लेखनीय है। इस मिसाल में हम मुसलमानों को हिंदुओं से भिड़ा नहीं पाए, यानी हम इनमें आपस में लड़ाई नहीं करा पाए। इस संदर्भ में गांधी जी ने कहा था, हिंदुओं और मुसलमानों की एकता के एक ऐसे अवसर के रूप में देखा जाए जो 100 वर्षों में पुनः प्रस्तुत नहीं होगा। असहयोग आंदोलन के बारे में थोड़ा सा जानते हैं, क्वेश्चन इससे आते रहते हैं। सितंबर 1920 से फरवरी 1922 के बीच में महात्मा गांधी तथा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नेतृत्व में असहयोग आंदोलन चलाया गया था, जिसने भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन को एक नई जागृति प्रदान की। जलियांवाला बाग नरसंहार सहित अनेक घटनाओं के बाद गांधी जी ने अनुभव किया कि ब्रिटिश हाथों में एक नए उचित न्याय मिलने की कोई संभावना अब नहीं है, इसलिए उन्होंने ब्रिटिश सरकार से राष्ट्र के सहयोग को वापस लेने की एक योजना बनाई। इस प्रकार असहयोग आंदोलन की शुरुआत हुई या नींव पड़ी और देश में प्रशासनिक व्यवस्था पर प्रभाव हुआ। यह आंदोलन अत्यंत सफल रहा क्योंकि इससे लाखों भारतीयों का प्रोत्साहन मिला। इस आंदोलन से ब्रिटिश प्राधिकारी हिल गए थे। अब असहयोग आंदोलन के साथ समय में कुछ मुख्य बातें थी जो कई एग्जाम में पूछी जा चुकी हैं।
और इसमें से क्वेश्चन इस तरह से आता है कि इनमें से कौन सा असहयोग आंदोलन के बारे में सही नहीं है। तो इस, इन पॉइंट्स को जरूर ध्यान से देखिए। पहला क्या है, सरकारी उपाधि एवं अवैतनिक सरकारी पदों को छोड़ दिया जाए, ये इसका प्रस्ताव की प्रमुख बातें थीं। सरकार द्वारा आयोजित सरकारी तथा अर्ध सरकारी उत्सवों का बहिष्कार किया जाए। स्थानीय संस्थाओं की सरकारी सदस्यता से इस्तीफा दिया जाए। सरकारी स्कूल एवं कॉलेजों का बहिष्कार तथा वकीलों के द्वारा न्यायालय का बहिष्कार किया जाए। आपसी विवाद पंचायती अदालतों के द्वारा निपटाए जाएं। असैनिक श्रमिक व कर्मचारी वर्ग मेसोपोटामिया में जाकर नौकरी करने से इनकार करें और विदेशी सामानों का पूर्णतया बहिष्कार किया जाए। तो ये सब असहयोग आंदोलन की प्रमुख बातें थीं। गांधी जी ने विधान परिषदों के बहिष्कार के प्रस्ताव पर चितरंजन दास सहमत नहीं थे। यानी गांधी जी ने अपना प्रस्ताव रखा था कि विधान परिषदों में जो सदस्य भारतीय हैं वो जो है उसका बहिष्कार करें, लेकिन इस पर चितरंजन दास जो है या सी आर दास जो है सहमत नहीं थे। उन्होंने कहा कि मैं परिषदों को स्वराज प्राप्ति का साधन समझता हूँ। लाला लाजपत राय स्कूलों में बहिष्कार के विरोधी थे, लेकिन मोतीलाल नेहरू ने के प्रयास से संपन्न समझौते में तय हुआ कि स्कूलों और अदालतों का बहिष्कार धीरे-धीरे किया जाए। तो ये सब इस तरह से क्वेश्चन आते हैं कि किसने कौन सा बहिष्कार में मत दिया था, या कौन शामिल हुआ था, किसका क्या मत था। तो पीसीएस में इस तरह के क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वन्य जीव अभ्यारण्य हैं सूची एक में और सूची दो में जो है उनसे संबंधित राज्य हैं, इसका हमको सुमेलन करना है। तो दाचीग्राम कहाँ पर है? दाचीग्राम वन्यजीव अभ्यारण्य जम्मू कश्मीर में है। बांधवगढ़ मध्य प्रदेश में है। बनरघट्टा, बनरघट्टा कहाँ पर है? कर्नाटक में है। और सिमलीपाल कहाँ पर है? उड़ीसा में है। तो इस प्रकार से ये सुमेलन हो गया। एक बार इसको रिवाइज कर लीजिए। दाचीग्राम जम्मू कश्मीर, बांधवगढ़ मध्य प्रदेश, बनरघट्टा कर्नाटक, सिमलीपाल उड़ीसा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गिनी गुणांक, ये इकोनॉमिक्स का जो है बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। गिनी गुणांक का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके लिए किया जाता है या किस चीज़ की माप के लिए किया जाता है? तो संपत्ति के वितरण की असमानताओं की माप करने के लिए गिनी गुणांक का प्रयोग किया जाता है। इसके बारे में थोड़ा डिटेल जानना जरूरी है। गिनी गुणांक सिद्धांत का प्रतिपादन वर्ष 1912 में इटालियन सांख्यिक रैडो गिनी के द्वारा किया गया था। तो ये नाम भी याद रखिएगा कि इसके प्रतिपादक कौन थे? रैडो गिनी। गिनी गुणांक का न्यूनतम मान कई बार पूछा जा चुका है, शून्य होता है। गिनी गुणांक का न्यूनतम मान शून्य होता है और अधिकतम मान एक होता है। ये दोनों ही फैक्ट बहुत जरूरी हैं याद रखना। समाज में व्याप्त आय एवं संपत्ति के समान वितरण की माप सांख्यिकी आधार पर करना ही गिनी गुणांक कहलाता है। गिनी गुणांक का मान जितना अधिक होगा सामाजिक विषमता उतनी ही अधिक होगी। तो ये फैक्ट जरूर याद रखिएगा कि अगर गिनी गुणांक जो है ये अधिक होगा तो सामाजिक विषमता जो है बढ़ेगी।
इसके विपरीत अगर गिनी गुणांक का मान कम है या शून्य है तो सामाजिक विषमता कम होगी, यानी जो आय का वितरण होगा वो किस स्थिति में सब में समान होगा, सारे नागरिकों में या सभी देशवासियों में, जब गिनी गुणांक का मान शून्य हो जाए तो वहाँ पर सभी व्यक्तियों की आय को समान मान लिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाभिक की परिक्रमा करने वाले एक इलेक्ट्रॉन तथा नाभिक के बीच आकर्षण शक्ति किस प्रकार की शक्ति होती है? यानी जो हमारा एटम का न्यूक्लियस होता है उसमें जो इलेक्ट्रॉन जो उसके चारों तरफ जो है बंधा होता है, परिक्रमा करता है, वो किस अट्रैक्टिव फोर्स के कारण उससे बंधा होता है? तो वो कौन सी शक्ति होती है? विद्युतीय यानी इलेक्ट-, इलेक्ट्रिक फोर्स के कारण जो है वो उससे बंधा होता है। इलेक्ट्रॉन विद्युत ऋणीय कण होते हैं, यानी ऋण विद्युतीय कण यानी <clears throat> निगेटिवली चार्ज पार्टिकल। इलेक्ट्रॉनों पर नाभिक आकर्षण बल आरोपित करता है। इलेक्ट्रॉनों के परिक्रमण से उत्पन्न अपकेंद्र बल नाभिक के आकर्षण बल को संतुलित करता है। इससे इलेक्ट्रॉन नाभिक में गिरता नहीं है। नाभिक की परिक्रमा करने वाले इलेक्ट्रॉन तथा नाभिक के बीच की आकर्षण शक्ति एक विद्युतीय शक्ति होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रोजन प्रोग्राम से क्या तात्पर्य है? तो ट्रोजन के बारे में आप लोगों ने बहुत सुना होगा, कंप्यूटर से रिलेटेड ये टर्मिनोलॉजी है। तो ट्रोजन क्या होता है? एक कंप्यूटर नेटवर्क को नुकसान पहुंचाने वाला प्रोग्राम होता है, जिसको हम लोग वायरस की तरह भी देखते हैं। लेकिन अगर इसको टेक्निकली की कहें तो एक ये प्रोग्राम होता है जो नेटवर्क के को प्रभावित करता है, कंप्यूटर के नेटवर्क को। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में पूर्वोत्तर राज्यों में से एक राज्य की राजधानी को आवास और शहरी मंत्रालयों द्वारा सौवां स्मार्ट सिटी घोषित किया गया है। तो वो कौन सा राज्य है जिसकी राजधानी को सौवीं स्मार्ट सिटी के रूप में हाल ही में घोषित किया गया है? मेघालय। मेघालय की राजधानी क्या है? शिलोंग। यानी मेघालय की राजधानी शिलांग को आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा सौवां स्मार्ट सिटी घोषित किया गया है। स्मार्ट सिटी मिशन स्थानीय विकास को सक्षम करने और प्रौद्योगिकी की मदद से नागरिकों को बेहतर परिणामों के माध्यम से जीवन की गुणवत्ता में सुधार करने तथा आर्थिक विकास को गति देने हेतु भारत सरकार की एक नई पहल है। इस मिशन में 100 शहरों को शामिल किया जाना है और इसकी अवधि 5 वर्ष की होगी और इसकी अवधि जरूर पूछी जाती है, पूछी भी गई है। इस योजना को वर्ष 2016 से 2020 तक पूरा किया जाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 3 जुलाई 2018 को किसने केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण यानी कैट सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला है? तो न्यायमूर्ति एल नरसिम्हा रेड्डी द्वारा जो है इनको जो है प्रसा-, केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण का नया अध्यक्ष चुना गया है। 3 जुलाई 2018 को पटना उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश न्यायमूर्ति एल नरसिम्हा रेड्डी को केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया। इसके साथ ही उन्हें हैदराबाद विश्वविद्यालय का कुलपति भी नियुक्त किया गया है। पहला क्वेश्चन है, चुनाव आयोग किस अनुच्छेद के अंतर्गत स्थापित किया गया है? यानी जो भारतीय संविधान में प्राविधान है चुनाव आयोग को लेके, वो किस संविधान के अंतर्गत है? तो चुनाव आयोग की स्थापना अनुच्छेद 324 के अंतर्गत, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 के अंतर्गत की गई है। अनुच्छेद 324 के अंतर्गत भारत में चुनाव आयोग की व्यवस्था की गई है। अनुच्छेद 324 के अनुसार निर्वाचन के संचालन का अधीक्षण, निदेशन, नियंत्रण का अधिकार निर्वाचन आयोग में निहित होगा। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, अवशिष्ट शक्तियों पर कानून बनाने की अधिकारिता भारत में किसे प्रदान की गई है? अवशिष्ट शक्तियां यानी रेजिडुअल पावर्स, ऐसी शक्तियां जो ना तो संघ सूची में वर्णित है, ना राज्य सूची में वर्णित है, ना समवर्ती सूची में वर्णित है, तो ऐसे विषय अवशिष्ट विषय कहलाते हैं। और इस पर जो है कानून बनाने का, इस पर विधि बनाने का अधिकार किसको दिया गया है? भारत की संसद को। अवशिष्ट शक्तियों पर कानून बनाने की अधिकारिता भारत में संसद को प्राप्त है। वर्ष 1935 के भारत शासन अधिनियम के अनुसार केंद्र में द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका की स्थापना की गई तथा इस द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका को संविधान द्वारा संसद नाम दिया गया। संसद को तीन प्रमुख अंगों यानी लोकसभा, राज्यसभा व राष्ट्रपति में विभाजित किया जाता है तथा संसद को कानून बनाने का पूर्ण अधिकार दिया गया है। भारत में लिग्नाइट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि भारत में लिग्नाइट का सब प्रोडक्शन करने वाला यानी लिग्नाइट प्रोड्यूसर सबसे बड़ा स्टेट जो है इंडिया में कौन सा है? तमिलनाडु। भारत में लिग्नाइट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य तमिलनाडु है। यहाँ लिग्नाइट का सबसे बड़ा भंडार भी पाया जाता है, यानी उत्पादन और भंडारण दोनों में ही तमिलनाडु सब सबसे आगे है। अप्रैल 2017 के आंकड़ों के अनुसार देश का अस्सी दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत भंडार लिग्नाइट का यहीं पाया जाता है। इसके उपरांत क्रमशः राजस्थान, गुजरात, पुडुचेरी, जम्मू कश्मीर का स्थान आता है। यानी अगर सेकंड क्रम पूछ लिया जाए तो राजस्थान और तीसरे नंबर पर गुजरात जो है लिग्नाइट के भंडारण में भारत में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी इलेक्ट्रॉन और फोटॉन की समान तरंग दैर्ध्य हो तो उनमें निम्नलिखित में से और क्या समान होगा? यानी इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की अगर तरंग दैर्ध्य समान हो तो उनमें से क्या समान होगा ये बताना है। तो उनका जो रेखिक संवेग है वो समान होगा। यदि इलेक्ट्रॉन तथा प्रोटॉन का तरंग दैर्ध्य समान हो जाए तो रेखीय संवेग समान होगा। चूंकि रेखीय संवेग किसी वस्तु के द्रव्यमान और उसके वेग के गुणनफल के बराबर होता है।
निम्नलिखित में से किसकी रचना मुल्क राज आनंद ने की थी? यानी किस साहित्य की या किस पुस्तक की रचना जो है मुल्क राज आनंद द्वारा इनमें से की गई है? तो द विलेज नामक पुस्तक है जिसकी रचना जो है मुल्क राज आनंद ने की है। द विलेज की रचना मुल्कराज आनंद ने की है। उनके अन्य महत्वपूर्ण उपन्यास कौन से हैं? Coolie, Two Leaves and a Bud, the Village, Across the Black Waters, the Sword and the Sickle, ये सभी जो है मुल्कराज आनंद की प्रसिद्ध रचनाएं हैं। नीरज चोपड़ा का नाम कौन से खेल से जुड़ा है? नीरज चोपड़ा एक खिलाड़ी हैं भारतीय, तो वो कौन सा खेल खेलते हैं, किस क्षेत्र में उनका नाम है? तो नीरज चोपड़ा जो है भाला फेंक के जो है एक प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं भारतीय। नीरज चोपड़ा भारत के जेवलिन थ्रो, भाला फेंक को जेवलिन थ्रो भी कहते हैं, के खिलाड़ी हैं। वर्ष 2018 के गोल्ड कोस्ट राष्ट्रमंडल खेलों में तथा एशियाई खेल 2018 में नीरज चोपड़ा ने जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीता है। Ease of doing business report, ये रिपोर्ट किस संस्था द्वारा जारी की जाती है? तो ease of doing business report विश्व बैंक यानी वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी की जाती है। इससे रिलेटेड फैक्ट देखते हैं। Ease of doing business report विश्व बैंक द्वारा जारी की जाती है। वर्ल्ड बैंक द्वारा जारी ईज ऑफ बिजनेस की 2019 में भारत को 77वां स्थान मिला है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो पूछा जा सकता है। 2019 में 77वां स्थान है। 2018 की रिपोर्ट में भारत को सौवां स्थान मिला था और इस रैंकिंग में 190 देशों को शामिल किया जाता है। रिपोर्ट में किसी कारोबार को शुरू करना, कंस्ट्रक्शन की परमिट देना, क्रेडिट मिलना, छोटे निवेशकों की सुरक्षा, टैक्स देना, विदेशों में ट्रेड, कॉन्ट्रैक्ट लागू करना और दिवालिया शोधन प्रक्रिया, इन सभी को जो है आधार बनाकर ease of doing business report जारी की जाती है। Next question, institute of social studies किस स्थान पर स्थित है? तो यूपी स्पेशल से रिलेटेड है। इसमें यूपी के किस जिले में इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल स्टडीज स्थित है? तो इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल स्टडीज कहाँ पर स्थित है? लखनऊ में स्थित है। अब हम कुछ और राज्य स्तरीय प्रमुख अनुसंधान संस्थान देखते हैं जो बार बार पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो शुरुआत करते हैं Indian sugar cane research institute, ये कहाँ पर है? लखनऊ में है। इंडस्ट्रियल टॉक्सिकोलॉजिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट जिसको आईटीआरसी कहते हैं, ये भी लखनऊ में स्थित है। Central Indian medicinal plants organisation, ये भी लखनऊ में है। इंडियन टेक्नोलॉजिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? लखनऊ में है। स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी बहुत बार पूछा जा चुका है, सहारनपुर में स्थित है।
नेशनल शुगर रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? कानपुर में है। देखिए यहाँ पर शुगर इंस्टीट्यूट है तो कानपुर है, अगर शुगर केन रिसर्च इंस्टीट्यूट होगा तो लखनऊ होगा। Indian Institute of Technology IIT यानी कानपुर में स्थित है। सेंट्रल टेक्सटाइल इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? कानपुर में। पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान ये इज्जत नगर बरेली में स्थित है। सेंट्रल मैंगो रिसर्च स्टेशन ये रहमान खेड़ा नामक स्थान लखनऊ में स्थित है। सेंट्रल लेप्रोसी इंस्टीट्यूट यानी राष्ट्रीय कुष्ठ संस्थान ये आगरा में स्थित है। सेंट्रल टेक्सटाइल इंस्टीट्यूट कानपुर में है। Birbal Sahni institute of palaeo botany ये लखनऊ में स्थित है। सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट यानी सीडीआरआई लखनऊ में स्थित है। नेशनल बॉटनिकल गार्डन्स कहाँ पर है? लखनऊ में स्थित है। Indian sugar cane research institute कहाँ पर स्थित है? लखनऊ में। Indian Institute of Sugar Technology ये कहाँ पर है? कानपुर में है। Indian Grassland and Fodder Research Institute जिसको चारा अनुसंधान संस्थान भी कहते हैं, ये झांसी में है। कई बार पूछा जा चुका है। National Bureau of Fish Genetic Resources Allahabad में स्थित है, ये भी कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम्स में। Botanical Garden of the Indian Republic ये कहाँ पर है? नोएडा। तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि बॉटनल बॉटनिकल गार्डन लखनऊ में भी है, लेकिन Botanical Garden of the Indian Republic शब्द अगर जुड़ा होगा तो ये नोएडा होगा। National Research Institute for Meat, यहाँ पर मीट का अर्थ क्या है? मांस वाला। तो ये मांस अनुसंधान केंद्र जो है ये बरेली में है। Indian Institute of Sugar Technology Kanpur में, Indian Institute of Information Technology Allahabad में, Mehta Institute for Maths and Physics Allahabad में, अब जो है प्रयागराज कहा जाएगा जहाँ जहाँ इलाहाबाद इसको लिखा गया है। सेंट्रल एवियन रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? बरेली में है। Indian Institute of Handloom Technology Varanasi में। उत्तर प्रदेश का प्रथम पुलिस संग्रहालय कहाँ पर स्थापित है? गाजियाबाद में। Doctor Ambedkar Institute of Technology for Handicapped Kanpur में। उत्तर प्रदेश का प्रथम ऊर्जा शिक्षा पार्क इलाहाबाद यानी प्रयागराज। शीलाघर मृदा विज्ञान संस्थान प्रयागराज। कई बार जो है ये पूछे भी जा चुके हैं। तो आगे क्वेश्चन देखते हैं। स्वजल धारा कार्यक्रम उत्तर प्रदेश में कब से चलाया गया था? तो स्वजल धारा कार्यक्रम उत्तर प्रदेश में वर्ष 2002 से चलाया गया था। केंद्र सरकार के सहयोग से ग्रामीण पेयजल संबंधी स्वजल धारा कार्यक्रम योजना राज्य में दिसंबर 2002 से चलाई जा रही है। मुख्यमंत्री ग्रामोद्योग योजना कब प्रारंभ की गई थी? ये भी उत्तर प्रदेश के संदर्भ में है। उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री ग्रामोद्योग योजना कब प्रारंभ की गई थी? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? 2005 में। अप्रैल 2005 से शुरू की गई ये योजना। मुख्यमंत्री ग्रामोद्योग योजना का उद्देश्य गांव में 18 से 50 वर्ष आयु के युवकों, विशेषकर एससी, एसटी, बीसी, महिला विकलांग, भूतपूर्व सैनिक व अल्पसंख्यक युवकों को स्वरोजगार के माध्यम से रोजगार उपलब्ध कराना है। इसके अंतर्गत रुपए दस लाख तक का ऋण प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस समिति ने भारत में वस्तु एवं सेवा कर यानी जीएसटी लागू किए जाने की सिफारिश की थी? तो अमरेश बागची समिति उन्नीस सौ चौरानवे, असीम दास गुप्ता समिति 2000, विजय केलकर टास्क फोर्स 2004, ये सभी समितियों ने जीएसटी लागू करने की समय-समय पर सिफारिश की है। नोटों के विमुद्रीकरण के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यानी चारों कथनों में से कौन सा कथन सही है ये हमको बताना है। भा-, स्वतंत्र भारत में नोटों का विमुद्रीकरण सर्वप्रथम जनवरी 1978 में किया गया था। 1978 में किए गए विमुद्रीकरण की कुल धनराशि सकल घरेलू उत्पाद का दशमलव एक प्रतिशत था। 1978 में किए गए विमुद्रीकरण की कुल धनराशि लगभग एक दशमलव चार छह अरब थी। तो ये चार तीनों ही कथन जो है इसमें सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुविख्यात चित्र सत्यम शिवम सुंदरम के निर्माता इनमें से कौन है? किसके द्वारा जो है ये चित्र जो है बनाया गया था? तो शिवनंदन नौटियाल के द्वारा जो है सत्यम शिवम सुंदरम चित्र की चित्रकारी की गई थी। शिवनंदन नौटियाल द्वारा ये निर्मित चित्र है, जबकि अन्य लोगों के महत्वपूर्ण चित्र निम्नवत हैं। रणवीर सक्सेना द्वारा प्रतीक्षा, बुद्ध का गृह त्याग, झूला, ये सभी प्रसिद्ध चित्र बनाए गए हैं। भवानी चरण ग्यू के द्वारा रामलीला और विश्वनाथ मेहता के द्वारा प्यासा ऊंट, सृष्टि, सुहाग और बिंदी, ये जो है चित्र बनाए गए हैं जो कि बहुत ही फेमस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति पद के लिए अर्हता की योग्यता को निर्धारित करता है? यानी संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति पद की अर्हताएं जो है निर्धारित की गई हैं? तो अनुच्छेद अट्ठावन के अंतर्गत राष्ट्रपति पद की अर्हता या योग्यता निर्धारित है। और क्या-क्या योग्यताएं होनी चाहिए? वह भारत का नागरिक होना चाहिए, 35 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो और वह पागल तथा दिवालिया ना हो। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यों के राज्यपाल, संघ तथा राज्यों के मंत्रियों के पद को लाभ का पद नहीं माना जाता है। ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में केला उत्पादन में तीन अग्रणी राज्य भारत के कौन-कौन से हैं? तो केला उत्पादन के अग्रणी राज्य हैं सबसे नंबर वन पे तमिलनाडु, गुजरात, उसके बाद Andhra Pradesh. Next question, banking terminology होती है आरटीजीएस। तो ये आरटीजीएस होता क्या है? तो सबसे पहले इसका फुल फॉर्म जानना अनिवार्य है, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, यानी आरटीजीएस। तो ये आरटीजीएस है क्या? तो आरटीजीएस जो है फंड ट्रांसफ़र करने की एक तेज प्रक्रिया है जो हम लोग नेट बैंकिंग के द्वारा यूज़ करते हैं। रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट खाते से पैसा ट्रांसफ़र करने का सबसे तेज तरीका है। इसके द्वारा कम से कम रुपया दो लाख ट्रांसफ़र किए जा सकते हैं और अधिकतम राशि की कोई सीमा नहीं है। जहाज़ों में समय मापने के लिए कौन सा उपकरण जो है प्रयोग में लाया जाता है? तो जहाज़ों में समय मापने के लिए क्रोनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। क्रोनोमीटर किसी स्थान का देशांतर सूचित करने वाला यंत्र है जिसका उपयोग मुख्यतः समुद्री जहाज़ों पर सही समय का मापन करने के लिए किया जाता है। 21 से 23 जनवरी 2019 के मध्य पंद्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस का आयोजन कहाँ पर किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी लोग जानते हैं। तो पंद्रहवें प्रवासी दिवस का आयोजन कहाँ पर किया गया था? वाराणसी में किया गया था। इसका जो है डेट थी 21 से 23 जनवरी। 21 से 23 जनवरी 2019 के मध्य पंद्रहवें प्रवासी दिवस, भारतीय प्रवासी दिवस का आयोजन वाराणसी उत्तर प्रदेश में किया गया। वर्ष 2019 के लिए कार्यक्रम की थीम पूछी जा सकती है, भारत नए भारत निर्माण में प्रवासी भारतीयों की भूमिका। इस कार्यक्रम का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मॉरिशस के प्रधानमंत्री पी जगन्नाथ ने किया। विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व हेपेटाइटिस दिवस 28 जुलाई को मनाया जाता है प्रतिवर्ष। 28 जुलाई 2018 को संपूर्ण विश्व में विश्व हेपेटाइटिस दिवस मनाया जाता है। विश्व हेपेटाइटिस दिवस 2018 का मुख्य विषय क्या था? जांच उपचार हेपेटाइटिस। इस अवसर पर केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री जेपी नड्डा ने राष्ट्रीय वायरल हेपेटाइटिस नियंत्रण कार्यक्रम का भी शुभारंभ किया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं। हाल ही में पाकिस्तान के यूसुफ सलीम समाचारों में रहे, तो ये यूसुफ सलीम कौन है जो चर्चा में रहे थे? तो वो पाकिस्तान के पहले दृष्टिबाधित न्यायाधीश हैं, यानी वो देखने में अक्षम है और जो है न्यायाधीश बनाए गए हैं। यूसुफ सलीम पाकिस्तान के पहले दृष्टिबाधित न्यायाधीश हैं। यूसुफ सलीम को पंजाब प्रांत के लाहौर हाईकोर्ट में न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। 25 वर्षीय यूसुफ सलीम जन्म से अंधे हैं। वे रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा नामक अनुवांशिक बीमारी से ग्रसित हैं, जिसमें आंखों की रोशनी चली जाती है।